Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लेना और याद से, एकदम याद से नोटिफिकेशंस को ऑन कर लेना। तो इससे होता क्या है ना कि जैसे ही हिंदी मीडियम के चैनल पे कोई वीडियो अपलोड होगा, चाहे वो कोई रिकॉर्डिंग हो, चाहे कोई लाइव क्लास हो, तो उसकी जानकारियां, उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगे। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से class 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन कौन से स्टेट बोर्ड है सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी आपको, जा करके चेकआउट करिएगा, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलें अब जरा कहानी को देते हैं शुरुआत। Class 12 physics chapter 4 moving charges and magnetism का complete chapter रिवीजन, बोले तो सीसीआर, इसी को प्यार से आप One Shot Revision Video भी कह सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव क्या है कि इस चैप्टर को बहुत ही जल्द कम समय के अंदर सारा का सारा कंटेंट समेट करके आप तक परोस देना। ठीक है, तो चलें बिना समय लगाए स्टार्ट करते हैं, लेके आते हैं इसके इंट्रोडक्शन के ऊपर। भाई ऐसा होता था कि 1820 तक ऐसा मानते थे कि मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने की जो पूरी जिम्मेदारी है ना वो एक मैग्नेट की होती है। क्या मानते थे? 1820 तक ऐसा मानते थे कि मैग्नेटिक फील्ड जो है ना वो सिर्फ एक मैग्नेट ही प्रोड्यूस करता है, ऐसा मानते थे 1820 तक। तो इलेक्ट्रिसिटी में और Magnetism में there was no relation till 1820। ठीक है, उसके बाद ना, उसके बाद एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसका नाम था ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट। ठीक है, जिसका नाम क्या था? ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट। ऑर्स्टेड ने किया था। तो इस एक्सपेरिमेंट में पहली दफा पहली दफा इस बारे में समझ में आया था कि यार नहीं यार, करंट कैरिंग वायर के आसपास भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक मैग्नेट ही मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, असलियत में एक करंट कैरिंग कंडक्टर, एक वायर भी अपने आसपास क्या प्रोड्यूस कर सकता है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर सकता है। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो गया? यस सर, ये वाला फंडा क्लियर हो गया। ठीक है, अब जरा यहां पे गौर करेंगे कंपास के ऊपर। What is basically a compass? तो कंपास बेसिकली एक ऐसा खुद में ही एक मैग्नेट होता है जो कि ना अगर आप उसको फ्रीली सस्पेंड कर दोगे तो वो ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में पॉइंट आउट करेगा। कहां पॉइंट आउट करेगा? ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में पॉइंट आउट करेगा। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल ऊपर नॉर्थ है, नीचे साउथ है, और मैंने कंपास को रखा है ऐसे करके। ठीक है, तो कंपास में बेसिकली क्या होता है, एक डायल होता है, कांटा। ठीक है, और वो ना अपने आप को बहुत ही जल्दी ऐसे ओरिएंटेशन में अपने आप को कॉन्फ़िगर कर लेगा जहां पे ऊपर की तरफ हो रहा होगा नॉर्थ और नीचे की तरफ हो रहा होगा साउथ। क्या आपको ये वाला फंडा समझ में आ गया? यस सर, ये वाला फंडा समझ में आ गया। ठीक है, अब अगर कंपास को डिफ्लेक्शन देना है, कंपास को अगर डिफ्लेक्ट करना है, ये कंपास का इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन है। अगर ऊपर ज्योग्राफिकल नॉर्थ है, this is the geographical north, and this is the geographical south, ठीक है। तो और ये कंपास का जो ये वाला हिस्सा है ना, this is the north and this is the south, ये मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ है और वो ऊपर ज्योग्राफिकल दिशा के हिसाब से ये नॉर्थ है और दिशा के हिसाब से ये साउथ है। क्या आपको यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, ठीक है। अब अगर मैं ये चाहता हूं कि मैं कंपास में ना डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस कर दूं, तो कंपास में डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इसके पास में एक बार मैग्नेट को रखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल ये अपने पास एक बार मैग्नेट है, नॉर्थ पोल है और ये इसका साउथ पोल है, ये वाला नॉर्थ पोल है। जैसे मैंने इसको यहाँ पे रखा तो नॉर्थ और नॉर्थ में क्या होता है, रिपल्शन, तो फिर ये रिपल्शन खा करके लेफ्ट में आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि कंपास में आ गया डिफ्लेक्शन। तो आपके दिमाग में एक बात डैम श्योर हो जानी चाहिए कि अगर कभी भी आपको कंपास में डिफ्लेक्शन दिखा, डिफ्लेक्शन के लिए पहले आपको यह पता होना चाहिए कि भाई इसका इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन क्या है। तो कंपास अगर आप उसको छोड़ दो ना वैसे के वैसे, तो वो ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही पॉइंट आउट करता है। कहां पॉइंट आउट करता है? ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही पॉइंट आउट करता है। लेकिन अगर कंपास में डिफ्लेक्शन आया, लेकिन अगर कंपास में डिफ्लेक्शन आया मतलब आसपास कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस है। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई? अगर कंपास में डिफ्लेक्शन आया मतलब आसपास कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस है, आसपास कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस है। ये वाला फंड आपने को पूरा क्लियर हो चुका है। तो यहाँ पे compass needle shows deflection only in the presence of an external magnetic field, ये बहुत ही जबरदस्त बात है। तो कंपास नीडल जो है वो डिफ्लेक्शन शो करेगा ओनली जब आसपास कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस होगी। तो अगर ये वाला फंड आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो चुका है तो फिर अपन कहानी में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Now as Oersted has experimentally shown that the compass needle deflects in the presence of straight current carrying conductor, therefore it means that the straight current carrying conductor is producing magnetic field, ठीक है। तो ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट में बेसिकली क्या हुआ था ना कि जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक अपने पास ना कंपास पहले से मौजूद है, ठीक है, और ये जो कंपास है ना इसका डिफ्लेक्शन कहाँ हो रहा है, कंपास अभी मान लेते हैं यही नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही पॉइंट पॉइंटेड है, गिवन that कि यहाँ पे आ रहा है ज्योग्राफिकल नॉर्थ और यहाँ पे आ रहा है ज्योग्राफिकल साउथ। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। अब जरा गौर करना अच्छे से। मान लीजिए फॉर इंस्टेंस अगर ऐसा होता है कि अपने पास कोई करंट के लिए एक पावर सोर्स है, बैटरी का सेटअप है, ठीक है, और यहाँ पे अपने पास ये वायर है जिस वायर के थ्रू करंट पास कर रहा है। अब जैसे ही अपन ने स्विच को ऑन किया, जैसे ही अपन ने स्विच को ऑन किया तो इसमें से करंट फ्लो करना शुरू कर दिया, ठीक है। और जब इसमें से करंट फ्लो करना शुरू किया ना तो हमने जो चीज ऑब्जर्व करी, जैसे ही इसमें से करंट फ्लो करना शुरू किया तो हमने जो चीज ऑब्जर्व करी वो ये चीज थी कि कंपास में आएगा डिफ्लेक्शन, ठीक है। हमने जो चीज फील करी वो ये था कि कंपास में आ गया डिफ्लेक्शन, और कंपास में अगर डिफ्लेक्शन आ गया इसका मतलब क्या है कि आसपास कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस है। बोलो हाँ कि ना। कंपास में अगर डिफ्लेक्शन आ गया मतलब आसपास कोई, क्योंकि कंपास का डिफ्लेक्शन क्या शो करता है कि आसपास कोई मैग्नेटिक फील्ड है, तो भाई यहाँ पे भी मैग्नेटिक फील्ड होगी फिर तभी डिफ्लेक्शन आया। लेकिन 1820 तक क्या मानते थे कि भैया मैग्नेटिक फील्ड तो एक मैग्नेट ही प्रोड्यूस करेगा, यहाँ तो आसपास कोई मैग्नेट नहीं है, इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस तो हुई है लेकिन बिना मैग्नेट के ही प्रोड्यूस हो गई है। तो किसने प्रोड्यूस कर दिया होगा? इस करंट कैरिंग कंडक्टर ने प्रोड्यूस कर दिया होगा मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो यहीं से electromagnetism का जन्म होता है, ठीक है। यहीं से किसका जन्म होता है सर? यहां से जन्म होता है electromagnetism का, यहां से जन्म होता है electromagnetism का, जहां पे ये फंडा समझ में आता है कि भाई ये करंट कैरिंग कंडक्टर भी अपने आसपास क्या प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, ठीक है भाई। अगर ये वाला फंडा पूरा क्लियर है तो एक बार इस शानदार से डायग्राम का स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया? यस सर, ओके। चलें फिर जरा कहानी में आगे बढ़ेंगे। इसका स्क्रीनशॉट लिया का हर एक स्लाइड का स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना भाई, तभी मजा आएगा, ठीक है, तभी इसका कुछ मतलब बैठेगा। ओके सर डन, ठीक, आगे बढ़ा जाए इसके अंदर। उसके बाद if the direction of current in the wire is reverse, ये तो मतलब बेसिकली एक फैक्ट है कि अगर करंट है तो आसपास मैग्नेटिक फील्ड है तो कंपास में डिफ्लेक्शन है, ठीक है। अब अगर मैं करंट के डायरेक्शन को पलट दूंगा तो जो डिफ्लेक्शन आ रहा है ना कंपास में, उसका डायरेक्शन भी पलट जाएगा। यही चीज लिखी है यहाँ पे पहले वाले बुलेट पॉइंट के अंदर। उसके बाद the deflection increases on increasing the current in the wire. जो वायर में करंट पास कर रहा है, अगर मैं उस करंट की वैल्यू को इंक्रीज कर दूंगा तो कंपास में आने वाला डिफ्लेक्शन भी इंक्रीज हो जाएगा, और करंट जो पास कर रहा है अगर मैं उस करंट की वैल्यू को डिक्रीज कर दूंगा तो जो डिफ्लेक्शन था ना उसका अमाउंट भी डिक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब deflection is proportional to magnetic field and magnetic field is proportional to amount of current, ठीक है, पक्का? यस सर। अब आते हैं कार्डबोर्ड शीट एक्सपेरिमेंटल सेटअप के ऊपर। अब जब ये वाली बात फिगर आउट हो चुकी है, अब जब ये वाली बात फिगर आउट हो चुकी है कि भाई जहां करंट है वहां मैग्नेटिक फील्ड है, तो भाई करंट कहां पे होगा? करंट कैरिंग वायर के अंदर होगा। वायर का शेप क्या क्या हो सकता है भाई? अपन एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर ले सकते हैं। अच्छा मैं आपको एक बात पहले क्लियर कर दूं कि मैं बार बार ना लेक्चर में एक वर्ड यूज करता हूं सीसीसी। इसका मतलब क्या होता है, जिसको पता है वो कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलना, जिसको नहीं पता है उनको मैं अब बता दूं कि सीसीसी का मतलब होता है करंट कैरिंग कंडक्टर, ठीक है। तो अब जब ये बात पूरी बाकायदा स्टैब्लिश हो चुकी है कि करंट कैरिंग कंडक्टर अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो आप किस शेप का वायर लेकर के चलोगे, ठीक है। तो भाई शेप तो अनगिनत हो सकते हैं, लेकिन हम बेसिकली फोकस करते हैं चार चीजों के ऊपर।
एक हम देखेंगे कि एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। दूसरा हम देखते हैं कि एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तीसरा हम ये देखते हैं कि एक सोलेनॉइड कैरिंग करंट, एक सोलेनॉइड में अगर करंट है तो वो कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। और चौथा हम ये देखते हैं कि एक टोरॉइड में अगर मैग्नेटिक फील्ड है तो वो टोरॉइड, अगर एक टोरॉइड में करंट है तो वो टोरॉइड कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, ये चार पर हमें फोकस करना है, स्ट्रेट, उसके बाद सर्कुलर, उसके बाद सोलेनॉइड, उसके बाद टोरॉइड। ठीक है, चलें अब यहाँ पे कार्डबोर्ड शीट एक्सपेरिमेंट जो था वो दरअसल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को प्लॉट करने के लिए बनाया गया था कि एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के आसपास की जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं उनका पैटर्न क्या होता है, उनका डायरेक्शन क्या होता है। ठीक है, तो भाई पैटर्न और डायरेक्शन दो चीजों पर फोकस करो, पैटर्न और डायरेक्शन किसकी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। देखो भाई एक कार्डबोर्ड शीट लिया, ठीक है, और कार्डबोर्ड शीट के ऊपर अपन ने आयरन की फिलिंग्स को स्प्रिंकल कर दिया। क्या बोला मैंने, एक कार्डबोर्ड शीट लिया और उस कार्डबोर्ड शीट के ऊपर अपन ने आयरन की फिलिंग्स को, मतलब आयरन का एकदम पाउडर्ड फॉर्म कर दिया और उसको फिर अपन ने यहाँ पे ऐसे छिड़क के रख दिया कार्डबोर्ड शीट के ऊपर। ठीक, और इसके बीच में से क्या निकाल दिया अपन ने, एक करंट कैरिंग कंडक्टर को इसके बीच में से निकाल दिया, एक करंट कैरिंग कंडक्टर को इसके बीच में से निकाल दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब देख क्या होता है कि जैसे ही इस वायर में से करंट पास करवाएंगे तो पहली बात तो यह है कि ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट में फिगर आउट हो चुका था कि अगर किसी वायर में से करंट पास करेगा तो उसके आसपास क्या प्रोड्यूस होगा, मैग्नेटिक फील्ड। ठीक है, तो भैया इसके आसपास भी क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगा। अब जमाने भर में चार तरह की चीजें होती हैं जो कि होती हैं मैग्नेटिक मटेरियल्स, जैसे कि आयरन हो गया, निकल हो गया, स्टील हो गया, कोबाल्ट हो गया। ठीक है, ये रिस्पॉन्ड करते हैं टुवर्ड्स अ मैग्नेटिक फील्ड। अब जैसे इस वायर में से करंट पास करेगा तो उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड होगी। ये जो आयरन की फिलिंग्स है ना, ये सारी की सारी अपने आप को एक डेफिनेट पैटर्न में अरेंज कर लेंगी। सा-, ये सारी की सारी अपने आप को एक डेफिनेट पैटर्न में अरेंज कर लेंगी और वो जो पैटर्न होगा ना वो एग्जैक्टली इस वायर के द्वारा प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न होगा। ठीक है, तो सारी आयरन फिलिंग्स ने अपने आप को, आप देख पा रहे हैं, कोसेंट्रिक सर्कुलर पैटर्न में अरेंज कर लिया। कैसे अरेंज कर लिया है? कोसेंट्रिक सर्कुलर पैटर्न में, मतलब सारे के सारे सर्कल्स का सेंटर जो है वो सेम जगह पे पॉइंट आउट कर रहा है। ठीक, तो यहाँ पे एक straight current carrying conductor produces concentric circular pattern of magnetic field. ठीक है, दूसरा मसला कि सर डायरेक्शन क्या होगी इस मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की, तो भाई इसको दिखाने के लिए अगर आप देख पा रहे हैं, देखिए करंट कहाँ जा रहा है सर, करंट जा रहा है ऊपर की तरफ। ठीक है, करंट कहाँ जा रहा है सर, करंट जा रहा है इसमें ऊपर की तरफ, यहाँ पे दिखा है डायरेक्शन ऑफ करंट। ठीक है, और ये करंट कौन सा होता है, कन्वेंशनल करंट होता है, बैटरी के प्लस से निकलता है, माइनस में जाता है आउटर सर्किट में। ठीक है, तो भाई अगर करंट ऊपर की तरफ है ना तो इसमें ऐसा, ये दरअसल एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है। अब आप इसको कैसे फिगर आउट करेंगे, तो भाई राइट हैंड थंब रूल। ठीक है, अंगूठा कहाँ जाएगा, अंगूठा जाएगा direction of magnetic field lines में, सॉरी अंगूठा जाएगा डायरेक्शन ऑफ करंट में। उसके बाद जिस हिसाब से आप चारों उंगलियों को कर्ल कर रहे हो, जिस सेंस ऑफ रोटेशन में आप चारों उंगलियों को कर्ल कर रहे हो, वो जो सेंस ऑफ रोटेशन है वो तुम्हारे पास क्या बन जाएगा, direction of magnetic field lines. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को अपन दो तरह से यहाँ पे, अ, इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एक होने वाला है डॉट मैग्नेटिक फील्ड लाइन, तो डॉट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का मतलब होता है आउटसाइड आने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। और दूसरा होने वाला है cross magnetic field lines. Cross magnetic field lines का मतलब होता है इनसाइड, मतलब अंदर जाने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। क्या आपके दिमाग में यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है? डॉट का मतलब होता है बाहर आने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और क्रॉस का मतलब होता है अंदर जाने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। जैसे मान लीजिए फॉर इंस्टेंस अगर आप यहां पे देखें, अच्छे से गौर करें तो करंट ऊपर की तरफ था, पक्की बात है करंट ऊपर की तरफ था, तो अब इसकी वजह से जब अपन ने पूरी उंगलियां ऐसे कर्ल करी ना, तो राइट हैंड साइड में सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ जा रही हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने भाई, जब करंट ऐसे ऊपर की तरफ गया, जब आपने ऐसे उंगलियां कर्ल करी मुट्ठी बंद करने के लिए, तो राइट हैंड साइड में सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो अंदर की तरफ जा रही हैं, तो this will be basically called as a cross magnetic field, ठीक है। अंदर जा रही है तो क्रॉस हो जाएगा। और यहां से अगर आप चेक करेंगे ना तो राइट लेफ्ट हैंड साइड के प्लेन से सारी फील्ड लाइंस बाहर की तरफ आ रही हैं, तो बाहर की तरफ आ रही हैं तो it will be a dot magnetic field, और राइट में कैसा हो जाएगा, क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो अब ये जो मैंने आपसे अभी बात करी है ना, ये इसका पूरा का पूरा थ्योरेटिकल सपोर्ट है, तो मैं चाहूंगा कि एक दफा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो गया? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, कार्डबोर्ड शीट का एक्सपेरिमेंटल सेटअप, ठीक है। उसके बाद ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट क्या था वो हम पहले ही फिगर आउट कर चुके थे कि हाँ भैया अपने पास जैसा मान लीजिए अभी स्विच जो है ना वो टूटा हुआ है, इसका मतलब करंट इस वायर में से पास नहीं कर रहा है, तो ये कंपास अपना नॉर्मल ओरिएंटेशन में है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही करंट अभी मतलब डिफ्लेक्शन अभी शो कर रहा है, तो डिफ्लेक्शन तो ये है ही नहीं, इसका इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन है। This is the initial configuration, this is the initial, this is the initial configuration, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही हमने स्विच को ऑन करा, यहाँ पे स्विच जो है वो टूटा हुआ है, अब जैसे ही अपन ने स्विच को ऑन करा तो भाई साहब यहाँ पे क्या आ जाएगा, करंट आ जाएगा, और जहां करंट है उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी, और जहां मैग्नेटिक फील्ड है, जहां मैग्नेटिक फील्ड है उसके आसपास क्या है, फिर ये कंपास जो है वो डिफ्लेक्शन शो करेगा। तो हुआ इसके अंदर डिफ्लेक्शन, ठीक है। इतनी सी नाजुक सी बात थी ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट, लेकिन फिर भी काफी ब्रेक थ्रू, ठीक है, बिकॉज इसी के बाद से अपन ने करंट को और Magnetism को एक साथ लेकर के चलना शुरू करा। अदरवाइज तो ये मानते थे 1820 तक कि भैया करंट अलग-अलग पढ़ो और मैग्नेट को अलग-अलग पढ़ो, ठीक है। 1820 के बाद से उसको फिर अपन ने एक कर दिया, संगम, ठीक। ये एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल आपके सामने लेकर रखा हुआ है कि करंट कैरिंग वायर है, और यहाँ पे कंपास रखा हुआ है, और अगर इस वायर में से करंट पास करेगा तो कंपास में आता है डिफ्लेक्शन, ठीक है। चलें, तो अब यहाँ पे एम्पियर स्विमिंग रूल जो है ना वो आपको डिफ्लेक्शन का जो डायरेक्शन है वो बताता है। उसमें बस ये मानना पड़ता है कि आप ऐसा मान लें कि जैसे मान लीजिए करंट इस तरफ जा रहा है, ठीक है, मान लीजिए कि करंट जो है वो इस तरफ जा रहा है, इसको अपन लेके चलते हैं, देखो ना ऐसे देखो, मान लो कि करंट जो है वो इस तरफ जा रहा है, जाने दो, तो आपको ऐसा इमेजिन करना है कि जिस तरफ करंट जा रहा है ना उस तरफ, उस तरफ एक इंसान जो है वो वायर के ऊपर स्विम कर रहा है, और वो इस हिसाब से कर रहा है कि इंसान के पैर में करंट घुस रहा है और सर से करंट बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो उस, उस केस में लेफ्ट हैंड जो होगा ना इंसान का, उस तरफ कंपास के नॉर्थ पोल का डिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। This is basically called as Ampere swimming rule. Ampere swimming rule के सहारे एक, एक बस एक तरह का कहानी क्रिएट करी गई है जिससे आपको रटना ना पड़ जाए कि कहाँ डिफ्लेक्शन होने वाला है। आप बस एक कहानी दिमाग में डाल लें, वो कहानी क्या है कि अच्छा ठीक है, करंट अगर ऐसे पास कर रहा है तो ऐसे ऐसे इसको इमेजिन कर लो एज if एक करंट एक इस वायर के ऊपर एक आदमी स्विम कर रहा है और ये जो करंट है वो आदमी के पैर में घुस रहा है और सर से बाहर निकल रहा है, तो उस कंडीशन में आदमी का आदमी का जहां पे लेफ्ट हैंड होगा ना उसी तरफ कंपास के नॉर्थ पोल का डिफ्लेक्शन करवा दिया जाएगा। इतनी आरामदायक बात है, ठीक है। तो बस डिफ्लेक्शन ऑफ नॉर्थ पोल को जस्टिफाई करने के लिए ये सेटअप था, ठीक है। ओके, सब कुछ थ्योरी यहाँ पे लिखी हुई है, तो मेरे ख्याल में आपको परेशानी बिल्कुल भी नहीं आने वाली। अब यहाँ पे आ जाओ बेटा मैग्नेटिक फील्ड एंड फोर्सेस, ठीक है। इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि किसी भी स्पेस में अगर दो या दो से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरैक्शन होता है, फिर से बोल दूं, किसी भी स्पेस में अगर दो या दो से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरैक्शन होगा तो वहां पर उस स्पेस के अंदर एक फोर्स काम करना शुरू कर देगा, और उस फोर्स को निकालने का जो फॉर्मूला होता है ना वो यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है, ठीक है। तो पहले आप जरा इसको लिख लें भाई, मैं चाहूंगा कि तुम इसको लिख ही लो कि whenever there is an interaction, whenever there is, लिख लो बेटा इसको, whenever there is an interaction, whenever there is an interaction of two या फिर more than two magnetic field lines, of two और more than two magnetic fields, अगर किसी स्पेस में कभी अगर इंटरैक्शन होगा बिटवीन टू या more than two magnetic fields तो वहां पर एक फोर्स काम करेगा, then a force will act, then a force will act, और कहां पे फोर्स काम करेगा, इन द स्पेस. तो उस पर्टिकुलर स्पेस में एक फोर्स काम करेगा। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है? यस सर।
सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है कि कभी कभी भी अगर किसी भी स्पेस में दो या दो से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स में इंटरेक्शन होगा तो वहां पर एक फोर्स काम करता है। सबसे क्लासिक एग्जांपल तुम जरा अब देखना, ठीक है, जो मैं तुमको अब देने वाला हूं। देखो जैसे मान लीजिए फॉर इंस्टेंस अगर अपने पास में एक नॉर्थ पोल है और मान लीजिए अपने पास में कोई एक साउथ पोल है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा कि this is the north pole का setup, this is the south pole का सेटअप, और मान लेते हैं कि सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है ना वो जा रही हैं नॉर्थ पोल से किसकी तरफ, साउथ पोल की तरफ, ठीक है। सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो नॉर्थ पोल से निकल चुकी हैं और साउथ पोल की तरफ जा रही हैं। बोलो हाँ कि ना, ये सब पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। अब जरा गौर करना अच्छे से, अगर मेरे पास कोई चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, अगर मेरे पास में कोई चार्ज पार्टिकल है और अगर मैंने इस चार्ज पार्टिकल को थ्रो कर दिया है विद सम वेलोसिटी v, ठीक है, अगर मैंने इस चार्ज पार्टिकल को थ्रो कर दिया है विद सम वेलोसिटी v, ठीक है, तो एक बात तो मेरे समझते हुए चलना बहुत ही ज्यादा उम्दा बात है। तो भाई एक बात ये देखो, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड तो पहले से ही प्रोड्यूस्ड है, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड तो पहले से ही प्रोड्यूस्ड है, तो ये है तुम्हारे पास में क्या, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड्स। तो जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसको अपन ने बी से कर दिया है रिप्रेजेंट, और चार्ज को जैसे मैंने फेंका तो चार्ज को फेंका विद सम वेलोसिटी, तो भाई चार्ज जब मोशन में आएगा ना तो उसके आसपास क्या प्रोड्यूस होगा, करंट प्रोड्यूस होगा, और जब कहीं करंट होता है तो उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होती है। क्या आपके दिमाग में ये फंडा क्लियर हो गया? क्या सिखाया मैंने कि अगर मैंने चार्ज को फेंका तो चार्ज के मोशन से बनेगा पहले करंट, ठीक है, और जहां करंट है उसके आसपास क्या प्रोड्यूस होगी, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। तो भैया इस पर्टिकुलर स्पेस में दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड्स होगी ना, पहली वाली कैसी है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो नॉर्थ साउथ ने प्रोड्यूस करी है, और दूसरी वाली क्या है, चार्ज के मोशन से बना करंट और एक बनी उसकी मैग्नेटिक फील्ड। अब इन दोनों में होगा एकदम शानदार तरह से इंटरेक्शन, अब इन दोनों में होगा एकदम शानदार तरह से इंटरेक्शन, और given that this angle itself is theta, अब जब इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा तो भाई यहां पर जो फॉर्मूला बनेगा ना वो ऐसा बनेगा। पहली बात तो फोर्स इज प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, चार्ज, जितना ज्यादा चार्ज उतना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। उसके बाद v sin theta के प्रोपोर्शनल होता है बेटा वेलोसिटी का साइन कंपोनेंट, और force is also proportional to क्या होता है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन। भाई जब तीनों को अपन क्लब कर देंगे तो अपने को समझ में आएगा F प्रोपोर्शनल टू Q था, V sin theta था और B था, तो F is equal to क्या आ जाएगा, Q V B sin theta, ठीक है। F is equal to अपने पास में क्या आ जाएगा, F is equal to आ जाएगा अपने पास में क्या, Q V B sin theta। मेरे ख्याल में आपके दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो चुका होगा। अब इसको पता लिखते कैसे हैं, इसको ना वेक्टर नोटेशन में ऐसे लिखा जाता है, Q को रखो बाहर और यहां पे कर दो V cross B।
और मैं तुम्हें सिखा दूं भाई, अगर तुमने किसी भी फॉर्मूले को वेक्टर नोटेशन में ऐसे लिखना सीख लिया ना अगर, तो फिर इसका फोर्स का डायरेक्शन निकालना बड़ा आसान रहता है, ठीक है। या मतलब किसी भी वेक्टर नोटेशन को अगर तुमने इस फॉर्मेट में सीख लिया ना, तो जो रिजल्टेंट है, जो रिजल्टेंट आंसर है, उसका डायरेक्शन निकालना बड़ा आसान होता है। कुछ नहीं करना है, पहले चारों उंगलियों को रखना है फर्स्ट वाले वेक्टर के डायरेक्शन में। फर्स्ट वेक्टर इज वी, और आप जानते हैं मेरे ख्याल से कि वी क्रॉस बी अलग कहानी हो जाती है और बी क्रॉस वी अलग कहानी हो जाती है, ठीक है। देखो बेटा, दोनों बेसिकली ऑपोजिट डायरेक्शन में आंसर देते हैं। अगर ये वी क्रॉस बी हो रहा है तो पहले अपन चारों उंगलियों को रखते हैं वी के डायरेक्शन में, उसके बाद कर्लिंग करते हैं बी के डायरेक्शन में। पहले चारों उंगलियों को रखो वी के डायरेक्शन में, उसके बाद कर्लिंग करना किस डायरेक्शन में, बी। तो पहले वी क्रॉस करेंगे बी, तो अंगूठा कहाँ जाएगा सर, अंगूठा जाएगा अंदर की तरफ। अगर अंगूठा अंदर गया इसका मतलब फोर्स काम कर रहा होगा अंदर की तरफ, ठीक है। मेरे ख्याल में ये वाला फंडा आपके दिमाग में सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका होगा, कोई परेशानी आपको बिल्कुल भी नहीं लग रही होगी। क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। तो फॉर्मूला क्या आ चुका है, F is equal to Q V B sine theta. उसी का रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर भी था, मेरे ख्याल में आप लोगों ने नोट तो कर लिया होगा। चलें आगे बढ़ें। तो ये सब करने के बाद बेसिकली क्या आने वाला है, F is equal to Q V B sine theta. और याद रखना थीटा जो है ना वो वी और बी के बीच का एंगल है, थीटा जो है वो वी और बी के बीच का एंगल है। चलें अब आते हैं अपन डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। तो the magnetic field induction at a point in the magnetic field is equal to the force experienced by unit charge moving with a unit velocity perpendicular to the direction of magnetic field at that point. इस पूरी कहानी का मतलब क्या है? इस पूरी कहानी का मतलब यह है कि निकला सा फॉर्मूले से ये फॉर्मूला क्या है, F is equals to Q V B sine theta, ठीक है। अब ये कहा गया है, अब ये कहा गया है कि ये जो अपने पास मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है, अगर मैं इसको डिफाइन करना चाहूं तो ये क्या हो जाएगा, F upon Q V sine theta. क्या हो जाएगा, F upon Q V sine theta. तो भाई मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड का induction is defined as is numerically equal to force, ठीक है। ये फोर्स के बराबर कब होगा, ये जो पूरा मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है ये फोर्स के बराबर कब होगा, is numerical, numerically equal to force, ये तब होगा जब कोई यूनिट चार्ज हो, मतलब क्यू की वैल्यू हो गई वन, वो मूव कर रही हो विद अ यूनिट वेलोसिटी, मतलब वी की वैल्यू हो गई वन, और परपेंडिकुलर मूव कर रही हो मतलब थीटा की वैल्यू नब्बे, तो साइन नाइंटी की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, ठीक है। अगर ये नीचे पूरा मसला वन हो जाएगा तब जाकर के मैग्नेटिक फील्ड का induction is numerically equal to force हो जाएगा। क्या आपको अब डेफिनेशन का सेंस समझ में आ रहा है? बताएं बेटा, क्या आपको अब इस डेफिनेशन का सेंस समझ में आ रहा है? यस सर, अब इसका सेंस जो है वो क्लियर हो गया। चले गजब जबरदस्त, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं इसमें अपन क्या फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल के ऊपर आते हैं। तो ये वाला रूल भी जो है वो क्या है, as a charge particle is moving along a line perpendicular to the direction of magnetic field then experiences a maximum force. तो ये फोर्स निकालने का डायरेक्शन जो है वो अपन निकालते हैं फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। लेकिन मैं आपको बता चुका हूं कि अगर आपको ये पता है ना, अगर आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है ना, कौन सा वाला फंडा sir, F is equal to Q V cross B वाला, तो फिर आप सीधे इसी को अप्लाई कर दिया करो और आपको कुछ भी कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। बेसिक वेक्टर का नोटेशन वी क्रॉस बी करना है, तो भैया पहले सारे चारों उंगलियां कहाँ पे होंगी, वी के डायरेक्शन में, उसके बाद मुट्ठी बंद करने के लिए कर्लिंग आप करेंगे बी के डायरेक्शन में, तो जो अंगूठा आ जाएगा वो आ जाएगा डायरेक्शन ऑफ फोर्स। हालांकि यहाँ पे हर एक चीज जो है वो स्टेटमेंट वाइज आपके सामने लिखी हुई है और ये क्लास टेंथ में भी हम इस चीज को देख चुके थे, ठीक है। हम लोग क्लास टेंथ में भी इस चीज को देख चुके थे। ये वाला फंडा होता है इसका, फादर मदर चिल्ड्रन से याद करते हैं, एफ का मतलब फादर और यहाँ पे होगा फोर्स, एम मतलब मदर, यहाँ पे होगा मैग्नेटिक फील्ड, सी मतलब चिल्ड्रन, यहाँ पे होता है करंट, ठीक है। तो मेरे ख्याल में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, डायग्राम के सहित आपके सामने गिवन था। अब आ जाते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जरा उसको देख लिया जाए। अगर कोई चार्ज रुका हुआ है तो वो अपने आसपास सिर्फ और सिर्फ क्या प्रोड्यूस करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या बोला मैंने, अगर कोई चार्ज रुका हुआ है तो वो अपने आसपास क्या प्रोड्यूस करेगा, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करेगा। लेकिन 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 अगर कोई चार्ज मोशन में है तो मोशन वाला चार्ज जो है ना वो इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रोड्यूस करता है as well as magnetic field भी प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो remember that a static charge is a source of electric field but not of magnetic field. वहीं पे एक मूविंग चार्ज जो है इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रोड्यूस करेगा as well as magnetic field भी प्रोड्यूस करेगा। मेरे ख्याल में this funda is supremely clear for you, मेरे ख्याल में this funda is supremely clear for you. Yes sir, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। चलें आगे बढ़ा जाए इसके अंदर। अब उसके बाद फिर आते हैं लॉरेंस फोर्स के ऊपर, ठीक है। तो लॉरेंस फोर्स बेसिकली क्या होता है, देखो इलेक्ट्रिक फोर्स का वेक्टर समेशन कर दीजिएगा मैग्नेटिक फोर्स के साथ, तब जो आपको मिलेगा वो मिलेगा लॉरेंस फोर्स। क्या बोला मैंने, अगर आप इलेक्ट्रिक फोर्स का वेक्टर समेशन कर देंगे विद द मैग्नेटिक फोर्स, तब जो आपको मिलेगा that is nothing but the Lorentz force only. तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है अच्छे से, मैं एक बार इसको यहाँ पे लिख दूं आपके लिए कि अगर लॉरेंस फोर्स आपको निकालना है, so this is the vector summation of electric and magnetic force. This is the vector summation of electric and magnetic force. और आप जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फोर्स क्या होता है, हम सब जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फोर्स कैसे होता है भाई, Q इंटू ई नहीं होता है, Q इंटू ई होता है इलेक्ट्रिक फोर्स। और मैग्नेटिक फोर्स क्या होता है, Q को रखो बाहर तो ये हो जाएगा V cross B, this is the magnetic force. Q को रखो बाहर, ये हो जाएगा V cross B, this is the magnetic force. तो F is equals to, भाई एक काम करो, Q को आप निकाल लीजिए कॉमन, Q को आप निकाल लीजिए कॉमन, तो यहाँ पे अपने पास में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा E और प्लस क्या हो जाएगा V cross B, E के बाद क्या हो जाएगा V cross B हो जाएगा। बस this itself is the Lorentz force. मेरे ख्याल से आपको ये वाला फंडा समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत आपको नहीं लग रही होगी, पक्का?
This is all clear for you? Yes sir, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया जाए, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स का वेक्टर समेशन होता है। अब यहाँ पे ना भाई साहब मोशन ऑफ चार्ज ना मैग्नेटिक फील्ड का फंडा आ चुका है। यहाँ पे तीन चार चीजें होती हैं, linear velocity, angular velocity, time period, उसका पूरा डेरिवेशन चलता है। एक चार्ज को आपने फेंका विद सम वेलोसिटी v, उसको रिजॉल्व करेंगे तो आ जाएगा v cos theta और v sin theta, ठीक है। अब चेक करते हैं कौन से वाले कंपोनेंट पे फोर्स जीरो हो जाएगा। भाई जब मैं v cos theta की आपसे बात करूंगा, ठीक है, तो जब मैं इसके लिए फोर्स निकालूंगा तो फोर्स क्या हो जाएगा, एक काम करेंगे इसको v, v1 बोल देंगे, इसको v1, ठीक है, और इस वाले v sin theta को बोल देंगे चल v2, ठीक है। जब मैं ये v cos theta पे निकालूंगा ना फोर्स, तो भाई चार्ज कितना होगा अपने पास, मान लेते हैं चार्ज q के बराबर है, तो v1 b और यहाँ पे हो जाएगा sin 0, क्योंकि ये v1 मतलब v cos theta component मतलब v1 वाला कंपोनेंट और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एंगल 0 था, तो ये फोर्स जो है ना ये v1 वाले कंपोनेंट को बिल्कुल भी नहीं छेड़ेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे बात करें v2 वाले कंपोनेंट पे, तो जब मैं v2 वाले कंपोनेंट की बात करूंगा तो चार्ज को मैंने फेंका, वेलोसिटी कंपोनेंट v2 है मतलब v sin theta है, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे काम कर रहा है तो एंगल कितना हो जाएगा sin 90 हो जाएगा, ठीक है। आया समझ में? तो पहले वाले कंपोनेंट पे कोई फोर्स काम नहीं करेगा, दूसरे वाले कंपोनेंट पे फोर्स काम करेगा। रिक्वायर्ड थ्योरी आपके पास यहाँ पर मौजूद है, एक बार जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लिया जाए। चलें फिर यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। यस सर, यहाँ तक की कहानी पूरी सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुकी थी। अब जरा इसको निपटाया जाए, आपको लेके चलते हैं। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे, मैं ये चाहूंगा कि इन सारे के सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले का ना आप स्क्रीनशॉट लेते हुए चलें। मैं ये चाहूंगा कि सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं आप इनका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलें, उसके बाद फिर अपन कहानी में आगे की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला फंडा क्या है तुम्हारे पास में, एंगुलर वेलोसिटी। यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी का जो फॉर्मूला है वो होता है v sin theta upon क्या हो जाएगा आर के बराबर। This is the angular velocity, ठीक है। अच्छा, यहां से ना एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फॉर्मूला निकलेगा बेटा, मैं तुमको बताता हूं। यहां पे आता है cover equal to momentum, Q B R, cover equal to क्या आता है बेटा, मोमेंटम। और मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू we. तो कवर जो लिखा है ना मैंने, ये लिखा है Q into B into R. Q is the amount of charge, B is the amount of external magnetic field का इंडक्शन, और आर यहाँ पे होगा उसका रेडियस। आर क्या, आर क्या रहेगा बेटा यहाँ पे, आर रहेगा सर इसका रेडियस, ठीक है। चलें, सर्कुलर पाथ का रेडियस जिसमें इलेक्ट्रॉन जो है, जिसमें जो चार्ज पार्टिकल है वो ऐसे ऐसे करके मूव करते करते आगे की तरफ जा रहा है और एक हेलिकल पाथ बना रहा है। क्या बना रहा है, हेलिकल पाथ, ठीक है। Yes sir, clear. Cover equal to momentum वाला फॉर्मूला। तो omega is basically the angular velocity, इसका आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा फॉर्मूले का। अगला फॉर्मूला आपके पास में आता है फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा, Q B upon two pi M. क्या हो जाएगा, Q B upon two pi M. और यहां से जब टाइम पीरियड निकालूंगा तो two pi M upon Q B, because अपन जानते हैं कि टाइम पीरियड जो होता है वो होता है वन अपॉन फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ठीक है। टाइम पीरियड क्या होता है, वन अपॉन फ्रीक्वेंसी, तो two pi M upon Q B हो जाएगा। चलें, अब आते हैं पिच ऑफ हेलिक्स के ऊपर। भाई एक डिफाइंड टाइम इंटरवल में, एक डिफाइंड टाइम पीरियड में जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रैवल किया जा रहा होता है उसे कहा जाता है पिच ऑफ द हेलिक्स, ठीक है। अब जरा गौर करें आप, यहां पे आपको आना पड़ेगा, यहाँ पे इत्थे आना पड़ेगा, ठीक है। भाई एक डिफाइंड टाइम पीरियड में कितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रैवल होगा, तो भाई डिस्टेंस जब निकालना होता है तो एब्सोल्युटली आप स्पीड को मल्टीप्लाई कर देंगे टाइम से, ठीक है। तो आप भाई हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रैवल करवाने में जो स्पीड काम करता है वो काम करता है सर we cos theta. क्या बोला मैंने? हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रैवल करवाने में जो स्पीड काम करता है वो होता है we cos theta, और उसके बाद यहाँ पे जो समय लगता लग जाता है इसे कहा जाता है टाइम पीरियड। क्या कहा जाता है? टाइम पीरियड कहा जाता है इसको, ठीक है। अब होता क्या है ना, ये we cos theta into अपन करेंगे टी, यहाँ पे करेंगे we cos theta into अपन करेंगे टी। तो टाइम तो मैं निकलवा चुका हूं पहले से ही, क्या आ गया था two pi m by q B, यहाँ पे लिखा है two pi m by q B, तो we cos theta into करना पड़ेगा अपने को two pi m by q B, this becomes the pitch of the helix, ठीक है, this becomes the pitch of the helix. क्या आपको ये वाला फंडा समझ में आ गया? बाकायदा डेफिनेशन भी एग्जैक्टली वही बातें कर रही है जो मैंने आपको बताया है। क्लियर हो पा रहा है? ठीक है भाई, फॉर्मूला वाइज अपने आप को बहुत स्ट्रांग रखना, फॉर्मूले में बिल्कुल भी ढीला काम मत करना, कड़क हाथ रखना फॉर्मूले के ऊपर, ठीक है। चलें, यस सर। उसके बाद फिर यहाँ पे स्टार्टिंग होती है बायट सावर्ट्स लॉ की। हम लोगों ने एक बात तो फिगर आउट कर ली है, हम लोगों ने एक बात तो फिगर आउट कर ली है कि भाई जहां पे करंट कैरिंग कंडक्टर है ना, उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड तो प्रोड्यूस होगी, लेकिन अब मसला ये है कि जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी वो उसका इंडक्शन कितना होगा, मतलब वो कितनी स्ट्रॉन्ग, कितनी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होगी, कहां स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होगी, कहां वीक मैग्नेटिक फील्ड होगी, मतलब निकालेंगे कैसे मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन की वैल्यू को कैसे निकाला जाएगा। तो भाई इसके लिए ना एक बहुत ही सुंदर सा करंट कैरिंग कंडक्टर आपके सामने यहां पर मौजूद है, और मैं यहां पे आपको इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूं एक और बहुत ही खूबसूरत से कंटेंट के साथ, जिसे कहा जाता है current element I dot D L, ठीक है। Current I passing into a very very small length, current I passing into a very very small length, this is basically called as the current element, ठीक है। Current I passing into a very very small length, current I passing into a very very small length is basically called as the current element. मेरे ख्याल से ये वाला फंड आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो डीएल सा लेंथ है ना, डीएल छोटी सी लेंथ है, ठीक है, तो इसमें से करंट I पास कर रहा है, तो भैया इसके आसपास भी क्या प्रोड्यूस होगी, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। अब क्या कहा जाता है कि चलो ठीक है, छोटा सा करंट एलिमेंट था तो वो छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, उसको अपन बोल देंगे डीबी, ठीक है। तो डीबी का मतलब क्या हो जाएगा भाई, बी का मतलब क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। तो डीबी का मतलब क्या हो जाएगा, स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। डीबी का मतलब क्या हो जाएगा, स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन।
डीबी का मतलब क्या हो जाएगा? स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, according to Biot Savart's law, according to according to Biot Savart's law the magnitude of magnetic field induction, मतलब जो ये छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन डीबी प्रोड्यूस होता है एट अ पॉइंट, किसी भी पॉइंट पे निकालना होगा ना, मान लो कि ये वाला पर्टिकुलर पॉइंट है, इस वाले पॉइंट पे आपको निकालना है मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। तो एट अ पॉइंट किसकी वजह से भैया? Due to a current carrying conductor, तो करंट एलिमेंट की वजह से। डिपेंड किसके ऊपर करता है? करंट पे डिपेंड करता है, डीएल पे डिपेंड करता है, साइन थीटा पे डिपेंड करता है, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है आर का स्क्वायर। ये चार पैरामीटर्स दिमाग में अच्छे से छाप लेना, क्योंकि इसके बाद जो फॉर्मूला आपके सामने निकल करके आने वाला है ना, ये करंट एलिमेंट तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका था, ठीक है। अब जो फॉर्मूला यहाँ पे आपके सामने निकल करके आने वाला है वो ऐसा फॉर्मूला है कि dB is basically proportional to क्या बोल दिए हैं, आई बोल दिए, I dot D L बोल दिए हैं, साइन थीटा बोल दिए हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर का स्क्वायर बोल दिए हैं। तो ये फॉर्मूला बन जाएगा I D L sine theta by R का स्क्वायर, और अगले ही पल इसका हटेगा प्रोपोर्शनैलिटी का सिंबल, तो आ जाएगा यहाँ पे एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट के बोलेंगे, तो फॉर्मूला बन जाएगा किल दिल। अगर समझ में आ गया तो हैशटैग वो फायर इमोजी और किल दिल चलना चाहिए, ठीक है। तो K I D L sine theta by R का स्क्वायर। और मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूं बेटा, तो ये पहली बात तो ये जो लॉ है ना वो आपको मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन निकालने का तरीका बता रहा है, कितनी मैग्नेटिक फील्ड के इंडक्शन की वैल्यू प्रोड्यूस होगी वो निकाल के आपके सामने रख दी जाएगी। अब जो यहाँ पे के है ना, के is basically a constant, तो इसकी वैल्यू निकालना तो बनता है, के is basically a constant, इसकी वैल्यू निकालना बनता है। तो के क्या हो जाएगा अपने पास में, के इज इक्वल्स टू हो जाएगा mu naught by four pi. K क्या हो जाएगा mu naught by four pi, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी दस की पावर माइनस सात, ठीक है। के क्या हो जाएगा mu naught by four pi, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी दस की पावर माइनस सात। तो अगर कभी कभी क्या होता है कि जैसे अगर आप सॉल्व कर रहे हैं न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन सोलेनॉइड, ठीक है, तो वहां पे पूरे के की रिक्वायरमेंट नहीं होती, वहां पे सिर्फ म्यू नॉट की रिक्वायरमेंट होती है। तो म्यू नॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ से चार पाई दस की पावर माइनस सात। कभी कभी ऑप्शन मैच नहीं करेंगे तो आपको पाई की वैल्यू को खोलना पड़ जाता है, थ्री पॉइंट वन फोर में खोल देना, कोई दिक्कत नहीं है, एंगल थोड़ी है कि आप उसको पाई मतलब रेडियंस में लेंगे, ठीक है, सीधे three point one four just a constant, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, इसको अपन क्या बोलते हैं, इसको अपन कहते हैं एब्सोल्यूट। तुमको याद है एप्सिलॉन नॉट क्या होता था? That was absolute permittivity of free space, this is absolute permeability of free space, ठीक है, इसे कहा जाता है absolute permeability of free space, ठीक है। तो ये बायोट सावर्ट लॉ होता है। तो इससे आप किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर की वजह से कितनी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है उसका इंडक्शन बड़े आराम से निकाल करके रख सकते हो, ठीक है सर। ओके, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है, आगे बढ़ा जाएगा। तो Biot Savart law is valid for symmetrical current distribution. कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है इसके। तो Biot Savart law is applicable only to a very small length conductor, ये वाली बात भी सही है। This law can not be easily verified experimentally as the current carrying conductor of very small length is not easy to obtain, ठीक है भाई। ये जो लॉ है ना वो वैलिड है for a small current carrying conductor, और ज्यादा छोटे करंट कैरिंग कंडक्टर्स को ऑब्टेन करना इतना इजीली पॉसिबल नहीं होता, ठीक है।
और ये जो लॉ है ना, ये बेसिकली आपको कूलम्स लॉ की याद दिलाएगा जो आप पढ़ चुके हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर, ठीक है। तो अपने पास कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स थे। अब उसके बाद ना यहाँ पे एक बात थी जिसके बारे में आपसे बात, बात करना चाह रहा था। यहाँ पे लिखा है क्रॉस, क्यों लिखा है क्रॉस? वो जो क्रॉस लिखा है वो क्यों लिखा है? Because एक बात जरा गौर करें आप, करंट जा रहा है ऐसे करके, तो इसकी वजह से अगर आप राइट हैंड साइड में निकालोगे ना किसी भी पॉइंट पे, तो हर पॉइंट पे राइट हैंड साइड में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ ही जा रही हैं, ठीक है। यहाँ पे राइट हैंड साइड में हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो अंदर की तरफ ही जाएगी। तो इस वाले सिनेरियो में राइट में हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है वो क्रॉस नेचर का हो जाएगा। राइट हैंड साइड में हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है वो क्रॉस नेचर का हो जाएगा। लेकिन अगर आप लेफ्ट में चेक करेंगे ना बेटा, करंट क्या है ऐसे, तो इसके लेफ्ट हैंड साइड में सारे पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन बाहर की तरफ आ रहा है, तो बाहर की तरफ आएगा तो कैसा हो जाएगा, इधर भी dot magnetic field, dot magnetic field, dot magnetic field, dot magnetic field, ठीक है। तो यहाँ पे हर पॉइंट पर कैसा हो जाएगा बेटा, हर पॉइंट पर कैसा हो जाएगा बेटा, डॉट मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन आ जाएगा। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा सुप्रीम तरह से क्लियर बैठ पा रहा है? मैं प्लीज चाहूंगा कि आप एक बार इसको तो ड्रॉ कर लें यहाँ, ठीक है। और इसके तुम स्क्रीनशॉट के भरोसे मत रहना, मैं चाहूंगा तुम इसको बाकायदा पूरा ड्रॉ करके चलो यार, ठीक है। यस सर, क्लियर हो गया, आगे बढ़े, चलो। उसके बाद हाँ, ये सब इंपॉर्टेंट फीचर अपन देख चुके थे। हाँ जी, अब यहाँ पे एक बड़ा प्यारा सा पॉइंट आता है कि जिस पॉइंट पे आपको मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन निकालना है, अगर वो पॉइंट मान ले वायर के ऊपर ही लाई करने लगा, ठीक है, मान ले कि मेरे पास ये एक है करंट कैरिंग कंडक्टर, मान ले कि मेरे पास ये एक है करंट कैरिंग कंडक्टर और इसमें से करंट पास कर रहा होगा, उसको अपन बोल देंगे I dot D L, ठीक है। तो current I is passing into a very small length dl। तो भैया अब यहां पर जैसे मान लीजिए कि जिस पॉइंट पे आपको निकालना है फील्ड का इंडक्शन वो इसी पॉइंट पर है, ठीक है। तो अगर इसी पॉइंट पर है तो भाई एक सिंपल सी बात है कि यहाँ पे दो लाइंस नहीं है तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो डिग्री। और अगर थीटा की वैल्यू जीरो हो, हो गई तो भाई बायोट सावर्ट लॉ क्या होता है, dB is equals to K I D L sine theta by R का स्क्वायर। जब वो पॉइंट जो है वो वायर के ऊपर ही लाई करने लगा है तो भाई फिर ये जो करंट कैरिंग कंडक्टर है ये इस वाले पॉइंट पर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन प्रोड्यूस नहीं कर सकता, because theta की वैल्यू हो गई जीरो, बस कहानी खत्म, ठीक है। ये आखिरी दास्तान थी इसकी, निपट चुका है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है सर। तो it means no magnetic field induction at any point on the thin linear current carrying conductor exist, ठीक है। ये वाला फंडा मैं चाहूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद फिर कहानी में आपको आगे लेकर के चलते हैं। पक्का हो गया clear? 3 2 1 ready go, super clear, super done, yes sir.
यस सर, ठीक है। अब यहाँ पे एक बहुत प्यारी सी चीज, अगर थीटा is equal to 90 degree, that is the point P lies at the perpendicular position. अगर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है मतलब करंट एलिमेंट ऊपर की तरफ जा रहा है और वो लाइन इस तरफ जा रही है। याद रखना वो जो थीटा बनता है ना वो किसके बीच का एंगल बनता है भाई। ये मेरे पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये मेरे पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसमें से करंट जा रहा है I passing through a very small length dl, ठीक है। मैंने बोला कि भाई कंसर्न पॉइंट मेरे पास यहाँ पर है, तो भाई सबसे पहला काम तो ये होता है कि कंसर्न्ड पॉइंट को जोड़ो, कंसर्न्ड पॉइंट को जोड़ दो, ठीक है। ये करंट एलिमेंट से कंसर्न्ड पॉइंट को जोड़ दो, तो ये जो एंगल रहेगा ये एंगल रहेगा थीटा, ठीक है। अब मैं बोलता हूं कि भैया अगर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो गई है, मतलब ये जो पॉइंट है ना वो करंट एलिमेंट वेक्टर के एकदम परपेंडिकुलर चला गया है। आया समझ में कि नहीं आ गया? पक्का। तो ये वाला अपने पास फंडा था, मैं चाहूंगा इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो भाई, पक्का। यस सर, इसका भी स्क्रीनशॉट हो चुका है, डन डना डन डन। चलें आगे बढ़ा जाए। उसके बाद क्या होता है, बेसिक आइडिया फॉर अ, मतलब बेसिक आइडिया किसके लिए यहाँ पे कि करंट कैरिंग कंडक्टर भी अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर सकता है, इसका बेसिक आइडिया, ठीक है। तो we have already studied that a current carrying conductor produces magnetic field around itself. Value कैसे निकलती है, बायोट सावर्ट लॉ के हिसाब से। तो अलग अलग शेप के वायर्स होंगे तो अलग अलग तरह की मैग्नेटिक फील्ड वो प्रोड्यूस करेंगे। अब निकालना स्टार्ट करेंगे कि एक स्ट्रेट वायर कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा विद फॉर्मूला, फिर सर्कुलर, फिर सोलेनॉइड, फिर टोरॉइड, ठीक है, ओके। तो अब आते हैं मैग्नेटिक फील्ड का induction due to a straight current carrying conductor. यहां पे बना हुआ है साक्षात, ठीक है। और जब मैं इसको पढ़ाता हूं मैं हमेशा बोलता हूं कि भाई देखो ये तुम्हारे पास में करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये रहेगा इसका टॉप नॉच, क्या बोलेंगे इसको, इसको मैं बोलूंगा टॉप नॉच, ठीक है। और ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट फिर क्या कहलाता है, बॉटम नॉच। अरे ऊपर वाला टॉप नॉच है तो ये वाला क्या हो जाएगा सर, बॉटम नॉच। ऊपर वाला टॉप नॉच है तो नीचे वाला क्या हो जाएगा सर, बॉटम नॉच हो जाएगा, ठीक है। अब जरा गौर करना भाई, तो करंट जा रहा है इसमें ऊपर की तरफ, तो current I is passing in through this particular wire, ठीक है। तो इस वाले वायर में से करंट जो है ना वो करंट पास कर रहा है ऐसे ऊपर की तरफ, इस वाले वायर में से करंट पास कर रहा है ऐसे ऊपर की तरफ। तो अब जरा एक छोटी सी बात पे गौर करते हुए चलना, बहुत ही उम्दा बात तुमको बता रहा हूँ। ये वायर अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, बोलो हाँ कि ना? यस सर, बिल्कुल प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो ये वाला जो वायर था इसमें करंट था, मान लेते हैं आई के बराबर, तो ये प्रोड्यूस करेगा अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड। मैंने ये बोला है कि भाई मेरे को इस वाले पॉइंट पे चाहिए मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे बाकायदा क्रॉस क्यों लगा हुआ है, आप भी समझ गए हैं कि हाँ सर करंट अगर ऊपर की तरफ जाएगा ना तो राइट में सारी फील्ड अंदर की तरफ जाएगी, इसीलिए आपने यहाँ पे क्रॉस लगा के रख दिया, ठीक है। लेकिन क्या इंपॉर्टेंट बात ये थी? नहीं, इंपॉर्टेंट बात तो ये थी जिस पॉइंट पे आपको निकालना होता है ना मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, आप ऐसे इमेजिन कर लिया करो एज इफ आप स्वयं उस वाले पॉइंट पर बैठे हो, ठीक है। अब जब तुम स्वयं इस वाले पॉइंट पर बैठे हो तो तुम्हारे नाक की सीध में जो ये जा रहा है ना, इसको बोलेंगे अपन रेफरेंस लाइन। क्या बोलेंगे इसको? Reference line. तो ये जो पी ओ है ना, मैं इस पी ओ को बोल दूं रेफरेंस लाइन, यस सर इसको बोल सकते हैं। जो पी ओ है ना, this is the reference line. सारे एंगल्स इसी के रिस्पेक्ट में अपन खेलना शुरू करेंगे, ठीक है। ये रेफरेंस लाइन था और सारे एंगल्स अपन इस रेफरेंस लाइन के रिस्पेक्ट में ही खेलना शुरू करेंगे, ठीक है। अब जरा गौर करेंगे आप अच्छे से भाई, यहाँ पे ना देखना अच्छे से, प्लीज प्लीज प्लीज, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तुम यहाँ पे चले गए तो टॉप नॉच में देखने के लिए तुमको ऐसा ऊपर की तरफ जाना पड़ रहा है। बोलो कोई दिक्कत तो नहीं है सर, पूरा फंडा क्लियर है। टॉप नॉच तक देखने के लिए अपन को रेफरेंस लाइन से ऐसे ऊपर की तरफ निकलना पड़ रहा है फाइव टू के एंगल पे, और बॉटम नॉच तक कूदने के लिए अपन को फिर ऐसे जाना पड़ रहा है, ठीक है। बॉटम नॉच तक कूदने के लिए फिर अपन को ऐसे जाना पड़ रहा है। तो टॉप नॉच के लिए ऊपर हो गया एंगल फाइव टू और बॉटम नॉच के लिए नीचे हो गया है एंगल फाइव वन के बराबर। इतनी आरामदायक सी बात थी, ठीक है। अब जरा ध्यान देना बेटा, फॉर्मूला क्या होगा। तो जब मैग्नेटिक फील्ड के इंडक्शन का अपन निकालेंगे ना फॉर्मूला, तो उसका फॉर्मूला ये आता है के मतलब mu naught by four pi I over क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। भाई ए क्या होता है, पहली बात तो ए होगा ये सेपरेशन डिस्टेंस इस करंट कैरिंग कंडक्टर से उस पर्टिकुलर पॉइंट का जहां निकालना है मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा अंदर, साइन ऑफ, भाई साहब टॉप नॉच पे कितना एंगल गया है सर, टॉप नॉच पे एंगल गया है फाइव टू, और उसके बाद साइन ऑफ बॉटम नॉच पे कितना एंगल गया है सर, बॉटम नॉच पे एंगल गया है फाइव वन। बस बात ही खत्म, बस इतने में बात खत्म हो गई, ठीक है। तो ये रहेगा तुम्हारे पास में फॉर्मूला, ये रहेगा तुम्हारे पास में फॉर्मूला। कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। अब इसमें बनते हैं बहुत ही प्यारे प्यारे से केसेस। भाई अगर मान ले कि अगर इन्फिनाइट लेंथ का वायर है, मैंने क्या बोला कि वायर का लेंथ जो है ना वो इन्फिनाइट लेंथ का वायर है, तो अगर वायर का लेंथ इन्फिनिटी तक जा रहा है, अगर वायर का लेंथ इन्फिनिटी तक जा रहा है तो भाई जो टॉप नॉच है ना वो पहुंच जाएगा 90 डिग्री तक, और जो बॉटम नॉच है ना वो भी कहां पहुंच जाएगा 90 डिग्री तक, ठीक है। तो अगर वायर का लेंथ इन्फिनिटी तक जा रहा है तो टॉप नॉच का एंगल और बॉटम नॉच का एंगल, ये दोनों ही एंगल पहुंच जाएंगे 90 डिग्री तक। मेरे ख्याल से आपके दिमाग में ये वाला फंडा भी क्लियर हो चुका होगा। ये तब का फंडा है जब इन्फिनाइट लेंथ ऑफ वायर है। तो मैं चाहूंगा कि फॉर्मूले के साथ डायग्राम भी आप बनाएं, फॉर्मूले के साथ आप डायग्राम भी बनाएं, किसी में भी कमी बिल्कुल भी ना छोड़ी जाए, ठीक है। पक्का क्लियर हो गया है? यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया है। 3 2 1 ready go, super clear and super done. Yes sir, clear, ठीक है। चलो फाइनल फॉर्मूला आ चुका है अपने पास। अच्छा वो जो के था ना बेटा यहाँ पे, आ, एक सेकेंड, हाँ जी, ये जो अपने पास, अच्छा मैंने यहाँ पहले बनाया था क्या पूरा? यस सर, ये जो के होता है ना, इसके बारे में हमको पता होता है कि के इज बेसिकली ये बायोट सावर्ट लॉ से आया हुआ के है ना, ठीक है। तो जो के होता है यहाँ पे, ये होता है mu naught by four pi, ये वही वाला के है बेटा। अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक होता तो मैं बोलता one by four pi epsilon naught वाला के, ठीक है, लेकिन ये मैग्नेट्स में क्या होता है, permeability, absolute permeability of free space, ठीक है। तो mu naught by four pi इसकी वैल्यू आ जाएगी दस की पावर माइनस सात के बराबर। भाई क्या उम्दा चीज है, क्या तुम्हें समझ में आ गया, ठीक है। तुमने के तो वैसे नोट कर ही लिया होगा, ठीक है, यस सर क्लियर। चलो तो ये रहा फाइनल फॉर्मूला। तो के आई बाई ए था, तो के को खोल दिया है mu naught by four pi में, उसके बाद आई बाई ए, फिर साइन टॉप नॉच का angle plus sine bottom notch का एंगल, गजब, एक तरफा शानदार। अब आते हैं direction of magnetic field line, जो कि अपन निकालते हैं राइट हैंड थंब रूल से। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि देखो भैया यहाँ पे क्या होता है, जहाँ करंट जा रहा है ना, तो आप इसको ऐसे मान लेते हैं कि करंट के डायरेक्शन में अपन ने रख दिया अपना अंगूठा, राइट हैंड का अंगूठा। उसके बाद जिस हिसाब से अपन चारों उंगलियां कर्ल करते हैं उस हिसाब से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न जो है वो डेवलप हो जाता है। और मैं यहाँ पे आपको एक चीज और क्लियर कर दूं बेटा, जब करंट ऊपर की तरफ जा रहा है ना, तो सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है ना, वो राइट में चेक करो ऐसे निकल रही हैं। सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं, आप जरा इसको राइट में चेक करें, वो राइट में सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो वो अंदर जा रही हैं, और लेफ्ट में सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो बाहर आ रही हैं। लेफ्ट में सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो बाहर आ रही हैं। जब आप यहाँ पे चेक करोगे तो नीचे जब करंट जाएगा तो यहाँ पे राइट से सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घूम के ऐसे बाहर आ रही हैं। राइट से सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे घूम के बाहर आ रही हैं, और यही मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है ना वो ऐसे इसके अंदर घुस रही हैं। आया बताओ भाई, आया ये वाला फंडा समझ में आ गया? यस सर, ये वाला फंडा समझ में आ गया। अब उसके बाद ना डॉट या क्रॉस का फंडा भी दिमाग में सेट कर लिया जाए तो मजा आ जाएगा भाई। देख राइट में, देख राइट में सारी फील्ड अंदर जा रही है, तो राइट की सारी फील्ड अंदर मतलब क्रॉस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डॉट। और यहाँ पे देख क्या हो रहा है, ऐसे करा अपन ने तो यहाँ से उस तरफ से सारी फील्ड बाहर आ रही है, तो बाहर आ रही है तो क्या हो जाएगा, बाहर आ रही है तो डॉट हो जाएगा, यहाँ पे अंदर घुस रही है तो क्या हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा। भाई पूरा क्लियर है। ये था अपने पास में राइट हैंड थंब रूल, जिसके अनुसार अपन एक करंट कैरिंग कंडक्टर अगर स्ट्रेट वायर है तो उसकी वजह से कैसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होगी वो अपन पूरा प्लॉट कर सकते हैं। बना दिया, चलें अब आगे बढ़ते हैं बेटा। अब यहाँ पे आ गया है मैग्नेटिक फील्ड का induction due to a circular current carrying conductor. तो उसका जो जनरल फॉर्मूला होता है ना, मैं आपके सामने वो जनरल फॉर्मूला लिख देता हूं। जनरल फॉर्मूला, भाई एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर के रिस्पेक्ट में जो जनरल फॉर्मूला होता है वो होता है B is equals to K I alpha over R. अब जनता ये पूछेगी सर व्हाट इज अल्फा, अब जनता ये पूछेगी सर व्हाट इज अल्फा, तो बेटा अल्फा जो होता है ना, this is the angle subtended by current carrying conductor at the centre. For example अगर एक कंप्लीट सर्कल है तो भैया कंप्लीट सर्कल ने क्या एंगल मारा सेंटर पे? सर कंप्लीट सर्कल ने एंगल मारा 2 पाई का, तो अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी 2 पाई। अब मान लीजिए अगर ऐसा होता है कि एक सेमी सर्कल है और मैंने बोला कि भाई सेमी सर्कल में से करंट पास कर रहा है आई के बराबर, ठीक है, मैंने बोला कि एक सेमी सर्कल है और इस सेमी सर्कल में से करंट पास कर रहा है आई के बराबर, और मुझे इतना बता दो कि इस करंट कैरिंग कंडक्टर के वजह से क्या मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी सेंटर पे, तो भैया पॉइंट अपन ने ले लिया है पी के बराबर। अब यहां पे अगर देखा जाए तो यहां पे जो अल्फा हो जाएगा ना वो हो जाएगा पाई के बराबर। अल्फा क्या हो जाएगा यहाँ पे पाई के बराबर हो जाएगा इस वाले केस में, और यहाँ पे जो अल्फा है वो कितना हो जाएगा 2 पाई के बराबर। क्वाड्रेंट हुआ तो 90 डिग्री मतलब पाई बाई टू के बराबर। तो यहाँ पे alpha is the angle subtended, या जो एंगल बनाया जा रहा है this is the angle subtended by current carrying conductor at the centre. Alpha is the angle subtended by the current carrying conductor at the center. मेरे ख्याल से ये वाला फंडा भी आपके दिमाग में सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका होगा। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद फिर कहानी में आपको आगे लेके चलता हूँ, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया है। यस सर, सर्कुलर वाले का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। और मैं आपको ना एक बात जरा यहाँ पे और कंफर्म कर दूं, मैंने सिखाया था कि किसी भी कंडक्टर के ऊपर या उसके लाइन ऑफ एक्शन पे अगर कोई पॉइंट आ जाएगा तो उस कंडक्टर की वजह से फिर उस पॉइंट पर कोई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं हो सकती, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये सर्कुलर वाला जो हिस्सा है ना वायर का, इस सर्कुलर वाले वायर के हिस्से की वजह से तो पी वाले पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, लेकिन ये जो पहला वाला जो स्ट्रेट वाला वायर है ना, इसकी वजह से पी वाले पॉइंट पर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं हो सकती, क्योंकि ये स्ट्रेट वाले वायर के लाइन ऑफ एक्शन पे आ रहा है पी वाला पॉइंट, ठीक है। तो भाई स्ट्रेट वायर की वजह से कोई फील्ड कंडक्शन नहीं है, इस वाले स्ट्रेट वायर की वजह, इस वाले स्ट्रेट वायर के भी लाइन ऑफ एक्शन पे आ रहा है ये पी वाला पॉइंट, तो इस वाले वायर के वजह से भी पी वाले पॉइंट पर कोई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं होगी। मेरे ख्याल से ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है। यस सर, अब तो क्लियर हो चुका है, ठीक। चलो, तो ये रहा अपने पास में मेन फॉर्मूला, ये रहेगा अपने पास में मेन फॉर्मूला, जहां पे अल्फा को यहाँ पे बाकायदा लिख दिया गया है कि this is the angle subtended at the centre by the current carrying conductor. कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है सर, पूरा फंडा क्लियर हो गया, ठीक है। चलें, उसके बाद क्या आता है भाई, ये वाला फॉर्मूला जो है ना वो एकदम देखने लायक फॉर्मूला है। देखो भाई, अगर सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर के आप सेंटर पे निकालना चाहो तो फॉर्मूला क्या बन जाता है, के आई अल्फा बाई are, जहां पे अल्फा हो जाएगा टू पाई के बराबर। अभी दिखाया था यहाँ पे थोड़ी देर पहले, ठीक है। लेकिन अब आपको सेंटर पे नहीं निकालना है, अब आपको सेंटर पे नहीं निकालना है, अब आपको एक्सिस पर एक पॉइंट आ गया है वहां पर निकालना है मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। तो मैं आपके सामने यहाँ पे पूरा सेटअप जो है ना एक बार बना करके दिखा देता हूँ। ये हमारे पास एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक है, बोलो हाँ कि ना, यस सर, पूरा फंडा क्लियर। और सेंटर से मारो यहां तक की दूरी कितनी, सेंटर से यहां तक की दूरी अपन ने ले ली है, चलो ए के बराबर, ठीक है। सेंटर से यहां तक की दूरी ले ली अपन ने, चलो ए के बराबर। अब क्या होता है भाई साहब, अब ये होता है कि एक्सिस पर एक पॉइंट ले लिए हैं, ठीक है, एक्सिस पर एक पॉइंट ले लिए हैं और इस पॉइंट की दूरी जो है, एक्सिस पर जो पॉइंट लिए ना, इस पॉइंट की दूरी जो है वो कितनी है सर, एक्स के बराबर है, ठीक है। अब इस करंट कैरिंग कंडक्टर में ये जो करंट है, चलो आई मान लेते हैं करंट को, ठीक है, ये करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, इस करंट को अपन ने क्या मान लिया बेटा, आई मान के चल दिया, ठीक है। अब ये करंट कैरिंग कंडक्टर अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा और इस पॉइंट पे अपन को निकालना है, इस वाले पॉइंट पे अपने को निकालना है मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन। तो इसका जो फॉर्मूला बनता है ना, सुनना मेरी बात को अच्छे से, मैग्नेटिक फील्ड के इंडक्शन का जो फॉर्मूला बनेगा ना, वो फॉर्मूला ऐसा आता है, B is equals to K I two pi A का स्क्वायर, के आई टू पाई ए का स्क्वायर, जहां पे ए क्या होता है पता है, A is the radius of the current carrying loop, ठीक है। के इज मतलब B is equals to K I two pi A का स्क्वायर और नीचे आ जाता है ए स्क्वायर प्लस हो जाएगा एक्स का स्क्वायर और इसकी पावर पहुंच जाएगी थ्री बाई टू, ठीक है। इस वाले फॉर्मूले को डब्बे में डाल लेना भैया, बहुत इंपॉर्टेंट formula. B is equals to क्या आ चुका है, K I two pi A square upon A square plus X का स्क्वायर, इसकी पावर क्या हो जाएगी थ्री बाई टू। नाउ सबसे इंटरेस्टिंग बात, एक और चीज सुनना, एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात सुनना कि अगर जो ये कंसर्न्ड पॉइंट है, जिस पॉइंट पे आप निकालना चाह रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, जिस पॉइंट पर आप निकालना चाह रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, अगर ये कंसर्न्ड पॉइंट मान ले सेंटर पे आ गया, ठीक है, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। तो मैं इसको लिख देता हूं कि if concerned point is at centre, जिस कंसर्न्ड पॉइंट पे आप निकालना चाह रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, अगर वो कंसर्न्ड पॉइंट जो है वो सेंटर पे आ गया तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। x की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो क्या हो जाएगा b is equals to K I two pi A का स्क्वायर, और यहाँ पे x की वैल्यू जीरो हो चुकी है तो a स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू मतलब a का क्यूब बन जाएगा। क्या बन जाएगा, a का क्यूब। और जैसे अपन यहाँ पे काटा पीटी मचाएंगे तो k I by A into आ जाएगा टू पाई, और बस यहाँ पे केस हो जाएगा डन डना डन डन, ठीक है। भाई एक बात सुनो, एक बात तुम समझो, जब ये वाला पॉइंट सेंटर पे आ गया तो एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन निकालना हम जानते हैं K I alpha by R, तो वही वाला फॉर्मूला यहाँ पे साक्षात तरह से एकदम स्वरूप हो चुका है। क्या आपका पूरा फंडा दिमाग में क्लियर हो चुका है?
यस सर, यहाँ तक का पूरी कहानी समझ में आ गई है। तो ये रहा अपने पास में एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर के एक्सेस पे मैग्नेटिक फील्ड का induction. Formula is all done for you. ये अगर तुम चाहो भाई के को खोलना पड़ता है तो के खोलेंगे तो क्या हो जाएगा, mu naught by four pi. और मैं आपको बेटा एक बात और बता दूं कि जो फॉर्मूला है ना ये बनाया गया फॉर एन टर्न्स, ठीक है। अगर एन टर्न्स होते हैं, जरूरी नहीं है ना कि एक ही टर्न का कॉइल हो, मान लिया अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं कॉइल के अंदर तो क्या करना पड़ेगा, देखो के आई टू पाई ए का square upon A square plus X square की power three by two. Basic formula क्या था, के आई टू पाई ए का square, A is the radius, upon A square plus X square की power three by two, X था वहां पे सेंटर से कंसर्न पॉइंट तक की दूरी। ये एक टर्न के लिए था। अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स आएंगे तो बस इसी वाले फॉर्मूले को एन से मल्टीप्लाई कर दो, कहानी खत्म। तो बस एन से मल्टीप्लाई करा है, कहानी हो चुकी है यहीं पे समाप्त। अब मुझे एक बार कंफर्मेशन दे दो कि क्या तुम्हारे दिमाग में ये वाला पूरा फंडा सुप्रीम तरह से क्लियर हो पा रहा है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताते हुए चलना बेटा। तो ये अपने पास मेन फॉर्मूला हो चुका है, डन। अब उसके बाद एक क्या होता है भाई, देखो यार, अपने पास एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर था, तो ये अपन ने ऐसा क्यों बनाया है ना, क्योंकि क्या हो रहा है कि ये सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर अभी हमारे इस प्लेन ऑफ पेपर के परपेंडिकुलर है, ठीक है। अब देखो क्या होता है ना, यहाँ पे आपको पता है कि ये जो दूरी है दिस इज बेसिकली ए के बराबर, ठीक है। अब देख क्या होता है, अपन राइट में जा रहे हैं दूर दूर दूर, ठीक है, अपन राइट में जा रहे हैं दूर दूर दूर, और अपन लेफ्ट में जा रहे हैं दूर दूर दूर। तो जैसे अपन राइट में मूव करेंगे या लेफ्ट में मूव करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू है वो कम होने वाली है, एब्सोल्युटली सर कम होने वाली है, ठीक है। तो अच्छा, सेंटर पे मैक्सिमम है, तो सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का जो इंडक्शन है दिस इज मैक्सिमम, और उसके बाद अगर आप यहां चेक करेंगे ना तो यहां पर रिड्यूस होने वाली है और यहां पर भी रिड्यूस होने वाली है। इसी का ग्राफ यहां पे बन गया है। सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन मैक्सिमम, राइट में जाओ चाहे लेफ्ट में जाओ मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू जो है वो रिड्यूस होती है। ग्राफ आपके सामने बाकायदा प्रस्तुत है, ठीक है, ग्राफ आपके सामने बाकायदा प्रस्तुत है। हो गया, चलें सर, ओके डन। ओके, अब यहाँ पे आता है क्लॉक फेस रूल। भाई सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर है तो उसमें करंट है तो आसपास मैग्नेटिक फील्ड तो होगी। अब भाई किस तरह की मैग्नेटिक फील्ड होगी जरा गौर करना। अगर यहाँ पे मान लीजिए एंटी क्लॉकवाइज करंट है, करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड होगी, लेकिन मजे की बात क्या है, जब एंटी क्लॉकवाइज करंट होता है ना तो जो यहाँ पे मैग्नेटिक पोल डेवलप होता है वो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल डेवलप हो जाता है। इट बिहेव्स एज इफ सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर की तरफ आ रही हैं। और जब क्लॉकवाइज करंट होता है तो ये ऐसे बिहेव करता है एज इफ यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सारी अंदर की तरफ जा रही है, तो इसलिए यहाँ पे बोलते हैं साउथ पोल। लिखने का डिजाइन समझ में आ रहा है, नॉर्थ को लिखा भी इतनी खूबसूरती से कि वो दो चीजें क्लियर कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज करंट और नॉर्थ पोल का इंडक्शन। साउथ को लिखा इतनी खूबसूरती से कि वो दो चीजें क्लियर कर रहा है, क्लॉकवाइज करंट और साउथ पोल का इंडक्शन। भाई ये वाला फंडा समझ में आ गया तो जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चले भाई यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका था। यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका था। अब आपको लेकर के आते हैं एक बहुत ही शानदार से क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। क्या लिखा है इस क्वेश्चन के अंदर, can electric current is flowing in a circular coil जिसका रेडियस ए के बराबर है At what distance from the center on the axis of the coil will the magnetic field be 1 by 8 of its value at the center? अब इस पूरे सवाल का बेसिकली मतलब क्या निकल करके आता है, इसका मतलब ये निकल के आता है कि मान लीजिए for example you have a current carrying conductor like this, ठीक है, इसमें से करंट फ्लो कर रहा है आई के बराबर, इसका जो खुद का रेडियस है, इसका जो खुद का रेडियस है वो रेडियस है ए के बराबर। अब यहाँ पे ये पूछा है कि एक्स डिस्टेंस की दूरी पर एक पॉइंट है, तो इस वाले पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है ना वो सेंटर वाले पॉइंट के इंडक्शन का वन बाई एट पार्ट हो चुका है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सवाल का जो जिस्ट है वो ये है कि एक्सियल पॉइंट पे induction is one by eight the induction at the centre, ठीक है। अब एक्सिस पे क्या इंडक्शन आया था, तो आया था K I two pi A square upon नीचे आ गया था A square plus X square की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। इज इक्वल टू क्या हो जाएगा one by eight the magnetic field का इंडक्शन एट द सेंटर, तो वन बाई एट उसके बाद क्या हो जाएगा K I two pi over A हो जाएगा। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा clear. K I two pi, K I two pi निपट जाएगा, यहाँ बचेगा एट ए का क्यूब, ठीक है, और यहाँ पे क्या बन जाएगा A square plus X square की पावर थ्री बाई टू। यहाँ पे क्या हो जाएगा A square plus X square की पावर थ्री बाई टू। अब एक काम कर सकते हैं बेटा, अपन यहाँ पे क्यूब रूट ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं? Cube root. तो जैसे ही हम यहाँ पे क्यूब रूट लेंगे ना बोथ साइड्स, तो कहानी कैसे बन जाएगी बेटा, एट का क्यूब रूट कितना होता है, टू होता है सर, ठीक है। तो आ जाएगा टू ए हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा A square plus X square, भाई साहब क्यूब रूट ले लिया गया है तो यहाँ बस बचेगा वन बाई टू। अब एक काम करो, उसकी स्क्वायरिंग करो, ठीक है भाई, वहां पे स्क्वायर रूट है ना, कैसे पता स्क्वायर रूट है सर, यहाँ पे पावर अगर वन बाई टू है उसका मतलब क्या होता है, स्क्वायर रूट ही तो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे उसके एक काम करो, स्क्वायरिंग करो, तो चार ए का square is equals to A का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा थ्री टाइम्स ए का स्क्वायर और एक्स आ जाएगा तेरे पास में ए रूट थ्री। आया समझ की नहीं आया? एक्स कितना आ गया अपने पास में ए रूट थ्री, बस बात ही खत्म हो गई। तो जो रिलेशन आपसे रिक्वायर्ड था वो आपने निकाल करके दे दिया है, डन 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 डन, ठीक है। चलें आगे बढ़ा जाए इसके अंदर अब जरा बेटा। उसके बाद लिखा है find the magnitude and direction of the magnetic field produced at the centre, ठीक है। सेंटर पे क्या मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन होगा। पहली बात तो देखो भाई, इसको एक काम करते हैं, फर्स्ट पार्ट बोलते हैं, इसको बोलते हैं सेकंड पार्ट, और इस वाले को बोलते हैं third part of the conductor, ठीक है। एक बात तो एकदम क्लियर कट डन है कि पहले वाले पार्ट की वजह से और तीसरे वाले पार्ट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है वो हो जाएगा शून्य के बराबर, बिकॉज जिस पॉइंट पे आपको निकालना है ना मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, वो पहले वाले के लाइन ऑफ एक्शन पे आ रहा है और तीसरे वाले के भी लाइन ऑफ एक्शन पे आ रहा है, ठीक है। जिस वजह से सीधी सी बात यह है कि पहला वाला और तीसरा वाला कोई भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा। क्या आपके दिमाग में ये सब चीजें सुप्रीम तरह से क्लियर हो गई हैं? यस सर, सुप्रीम तरह से क्लियर हो गई है, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना, तो देयरफॉर जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन बचेगा वो बचेगा सिर्फ और सिर्फ दूसरे वाले की वजह से, और दूसरा वाला ये रहा, इसमें क्लॉकवाइज करंट है, तो क्लॉकवाइज करंट का मतलब क्या हो जाता है, साउथ पोल का इंडक्शन, मतलब सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ जा रही हैं। फॉर्मूला क्या होता है, K I alpha by R. Formula क्या होता है, K I alpha by R. सारी वैल्यूज पुट करना शुरू करो। के मतलब दस की पावर माइनस सात, उसके बाद आई का मतलब करंट कितना है, करंट है नौ के बराबर, उसके बाद अल्फा कितना है, अल्फा है साठ डिग्री के बराबर, तो साठ डिग्री का मतलब क्या होता है, पाई बाई थ्री। उसके बाद नीचे आर है तो आर कितना होता है, टेन सेंटीमीटर, तो ten into ten to the power minus two, इसका मतलब ten to the power minus one, ठीक है। Ten into ten to the power minus two मतलब ten to the power minus one हो जाएगा। तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है वो, अ, थ्री पाई कितना हो गया बेटा, थ्री पाई हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या है, दस की पावर माइनस का छः, थ्री पाई दस की पावर माइनस छः टेस्ला। चाहो तो पाई को खोल लो, चाहो तो रहने दो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कभी कभी तो ऑप्शन पे डिपेंड करता है ना कि ऑप्शन में पाई था कि नहीं था। ये वाले सवाल में तो कोई ऑप्शन नहीं था, तो आप एकदम आजाद पंछी, पंछी की तरह अपने हिसाब से आंसर जो है वो कोट कर सकते हैं। अगला जरा क्वेश्चन देख लिया जाए तो इस फिगर में B C D F circular coil of non insulated thin uniform conductors. भाई देखिए एक बात है, इस वन शॉट में ना अगर क्वेश्चंस नहीं करवाए जाएंगे तो फिर आपके लिए कोई भी चीज फायदेमंद नहीं रहेगी, because questions से ही यहाँ पे जानदार तरह से बात समझ में आती है, ठीक है। इस पूरे सवाल का जस्ट ये है, इसका रेडियस कितना है टेन सेंटीमीटर के बराबर, इसका रेडियस कितना है टेन सेंटीमीटर के बराबर। अब बस ये समझना है कि सेंटर पे कितना मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन प्रोड्यूस होगा, ये वाला पॉइंट, ठीक है। एक बात मैं तुमको बता दूं कि भाई इसमें जरा अपन नेमिंग शुरू कर देंगे, इसको बोल देंगे अपन first part of the conductor, इसको बोल देंगे second part of the conductor, इसको बोल देंगे third part of the conductor, इसको बोल देंगे fourth part of the conductor. Now just go with the flow. Current वहां से आ गया पांच एम्पियर, तो पांच एम्पियर में से यहाँ पे जो करंट जाएगा वो जाएगा टू पॉइंट फाइव एम्पियर, और यहाँ पे जो करंट जाएगा वो भी जाएगा कितना टू पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक है। अब जरा गौर करना, देख क्या होने वाला है। पांच एम्पियर आया, फिर टू पॉइंट फाइव, फिर हो गया टू पॉइंट फाइव। अब मेरी बात सुनते हुए चल, देख क्या होता है। ये वाला जो थर्ड वाला टू पॉइंट फाइव एम्पियर है ना, वो थर्ड वाला दरअसल किस नेचर का करंट है, एंटी क्लॉकवाइज, मतलब नॉर्थ पोल का इंडक्शन, ठीक है। तो थर्ड वाले की वजह से क्या होगा, नॉर्थ पोल का इंडक्शन मतलब डॉट मैग्नेटिक फील्ड, और जो फोर्थ वाला है वो फोर्थ वाले की वजह से क्या होगा भाई, फोर्थ वाले में ऐसे क्लॉकवाइज करंट है, मतलब साउथ पोल का इंडक्शन, मतलब क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि जितना मैग्नीट्यूड का मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन थर्ड वाला कंडक्टर प्रोड्यूस करेगा, उतने ही मैग्नीट्यूड का मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन फोर्थ वाला कंडक्टर भी प्रोड्यूस करेगा, दोनों हो जाएंगे कैंसिल आउट, ठीक है। तो देयरफॉर अपन क्या बोल सकते हैं, therefore B three और B four cancels out each other. B three और बी फोर जो है ना they will basically cancel out each other. B three और बी फोर जो, बी फोर जो है ना they will basically cancel out each other. तो जो बचेगा अपने पास वन वाला बचेगा और टू वाला बचेगा, ठीक है भाई। वन वाले की वजह से यहाँ पे फील्ड बाहर आएगी और टू वाले की वजह से भी यहाँ पर फील्ड जो है वो बाहर आने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन लिख देंगे बी टोटल जो बचेगा वो बचेगा क्या, बी वन और बी टू की वजह से। इंटरेस्टिंग बात तो है कि दोनों का इंडक्शन भी सेम ही होगा, ठीक है, दोनों का भी इंडक्शन सेम ही होगा भाई, देख लो ना यार, एक तरफ से इन्फिनिटी एक तरफ से जीरो का एंगल, ठीक। तो ये बी वन क्या हो जाएगा, के आई बाई सेपरेशन डिस्टेंस कितना है, आर। उसके बाद तुम भी जानते हो भाई टॉप नॉच कहाँ जा रहा है, इन्फिनिटी, मतलब साइन नाइनटी, कहते हैं कि लंबा वायर है मतलब इन्फिनिटी, और बॉटम नॉच नाक की सीध में आ गया तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बी टू भी तो सेम ही रहेगा, के आई बाई आर. उसके बाद क्या हो जाएगा, टॉप नॉच कितना सर नब्बे डिग्री, और बॉटम नॉच तो नाक की सीध पे, ठीक है। अरे बॉटम नॉच मतलब ये सामने वाला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देख क्या होने वाला है, बस फॉर्मूला पुट करना, तो ट्वाइस होने वाला है, तो ट्वाइस और के क्या होता है, what is the value of the current, तो करंट तो पाँच एम्पियर फ्लो कर रहा है। उसके बाद के टू के आई बाई आर कितना है, आर है इसका दस सेंटीमीटर, दस इंटू दस की पावर माइनस दो मतलब दस की पावर माइनस एक। उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पे साइन नाइन्टी प्लस साइन जीरो, तो मतलब वन ही बचेगा। तो टू फाइव से कितना हो गया, टेन हो गया, ठीक है। तो टेन टू दी पावर टू हो जाएगा, तो ten to the power minus five tesla is the resultant answer, ठीक है। और इसका डायरेक्शन क्या होगा बेटा, जरा ध्यान दें, तो इसकी वजह से बाहर आ रहा है, इसकी वजह से भी बाहर आ रहा है, तो ये तुम्हारे पास हो जाएगा in total dot magnetic field. क्या आपके दिमाग में यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर है? यस सर, सुप्रीमली क्लियर हो चुका है, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाएगा इसमें अब फिर। उसके बाद एम्पियर सर्किटल लॉ की बात करेंगे भाई। एम्पियर सर्किटल लॉ एक बात समझ जाओ, जैसे एक अगर अपने पास एक यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज है, अगर उसकी वजह से आप इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी निकालना चाहते थे तो आप गॉस के लॉ को यूज करते थे। वैसे ही यहाँ पे अगर हमारे पास एक यूनिफॉर्म करंट का डिस्ट्रीब्यूशन है और उसकी वजह से हम अगर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन निकालना चाहते हैं तो हम यहाँ पे यूज करते हैं एम्पियर सर्किटल लॉ को, ठीक है। जैसे गॉस लॉ को यूज करने के लिए हमें गॉसियन सरफेस की रिक्वायरमेंट होती थी, वैसे ही एम्पियर सर्किटल लॉ को यूज करने के लिए हमें एम्पीरियन लूप की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। ये भी एक इमेजिनरी लूप होता है, just like Gaussian surface was imaginary, तो वैसे ही जो एम्पीरियन लूप होता है ना वो भी इमेजिनरी होता है, ठीक है। अब कौन सा सरफेस एम्पीरियन लूप बन सकता है, उसके लिए क्या-क्या चीजें चाहिए। या तो पहली बात तो ये कि मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन यूनिफॉर्म होना चाहिए, या तो फिर ऐसे हो जाए कि मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है ना वो कंप्लीटली वैनिश हो जाए, ठीक है। तब भी जाकर के आप उस सेक्शन को कह सकते हो कि हाँ वो एम्पीरियन लूप है। मान लो फॉर इंस्टेंस मैं अगर आपको बताऊं कि अगर तुम्हारे पास एक ये करंट कैरिंग सोलेनॉइड है, ठीक है, तुम्हारे पास क्या है, ये करंट कैरिंग सोलेनॉइड है, और अगर हमने इसका एक एम्पीरियन लूप आपके सामने तैयार कर दिया तो मैं आपको बताऊं इसका एम्पीरियन लूप ना दिखने में कुछ ऐसा होता है। अब मैं आपको बताऊं, देखो एम्पीरियन लूप अगर दिखने में ऐसा है ना तो ये बिल्कुल सही है। कैसे बता भाई, देखो यहां तक अगर चेक किया जाए तो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन यूनिफॉर्म है।
एम्पीरियन लूप के इस वाले हिस्से पे आने वाले हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन यूनिफॉर्म है। तो भैया मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन यूनिफॉर्म होना चाहिए, ये कंडीशन होती है to become an Amperian loop, ठीक है। दूसरा क्या होता है कि अगर ऐसा हुआ ना कि ऐसे यहाँ पे देख लो, यहाँ तो मैग्नेटिक फील्ड ही जीरो है, मतलब वैनिश हो गई है, तो ये वाला हिस्सा is also a integral part. इस, इस हिस्से को भी आप कह सकते हो कि हाँ भाई ये भी एम्पीरियन लूप बनने के लिए पूरा एलिजिबल है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जीरो भी हो सकता है for becoming an Amperian loop, ठीक है। ये इतना फंडा क्लियर हो गया क्या? तो एम्पियर सर्किटल लॉ को अप्लाई करने के लिए एम्पीरियन लूप की आपको रिक्वायरमेंट होगी। कैसे गॉस लॉ से रिलेट करोगे उसके बारे में चीजें मैंने आपको यहाँ पर बता करके रखी है। स्क्रीनशॉट ले लो बेटा इसका जल्दी से, ठीक है, हो गया, okay sir, done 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 done. Main तो क्या है कि इसका एक्सप्रेशन आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाना चाहिए। अब मैंने कहा था कि एम्पीरियन लूप बनने के लिए क्या-क्या चीजें होनी चाहिए आपके पास, तो मैग्नेटिक फील्ड या तो टेंजेंशियल होना चाहिए लूप के, ठीक है, या तो नॉर्मल होना चाहिए, या फिर ऐसा है कि वैनिश ही हो जाए तो भी चलेगा, बट यूनिफॉर्म, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे जो एम्पियर सर्किटल लॉ का स्टेटमेंट होता है वो स्टेटमेंट ही उसके फॉर्मूले को दर्शाता है। इसका जो स्टेटमेंट होता है वो स्टेटमेंट इसके फॉर्मूले को दर्शाता है कि the Ampere circuital law states that the line integral of magnetic field induction around a closed path in vacuum is equal to mu naught times the current enclosed. Threading current कह सकते हैं उसको अपन, जो क्लोज्ड, जो एम्पीरियन लूप से थ्रेड कर रहा है ना current, that is threading current, ठीक है। तो क्या कहा गया है कि the line integral of magnetic field का इंडक्शन, तो लाइन इंटीग्रल का मतलब होता है डीएल आ गया ऑफ मैग्नेटिक फील्ड का induction around a closed loop, ठीक है। इंटीग्रेशन के बाहर ये रिंग का मतलब क्या होता है कि integration around a closed loop हो रहा है, is exactly equal to mu naught times vacuum का जिक्र जो किया गया है वो इसलिए किया गया है क्योंकि यहाँ पे म्यू नॉट आ रहा है, ठीक है, is mu naught times the current threading through the Amperian loop. आपको याद है गॉस लॉ के अंदर मैंने चार्ज को क्यों नहीं लिया था, वहां पे मैंने क्यू डैश लिया था, बिकॉज गॉस लॉ के इक्वेशन में जो चार्ज आता है ना, that is not the charge of the body, that is the charge enclosed by the Gaussian surface. वैसे ही this current is not the current of the conductor, this current is the current threading through the Amperian loop. मान लीजिए फॉर इंस्टेंस अगर मेरे पास एक एम्पीरियन लूप है, ठीक है, तो जैसे मान लो अब ये करंट ऐसे बाहर निकल रहा है और ये करंट इसी के अंदर आ रहा है, तो जो करंट बाहर निकल रहा है उसको मैं प्लस लेके चलूंगा, अगर करंट वो लूप के अंदर आ रहा है मैं इसको माइनस लेके चलूंगा, तो जो थ्रेडिंग करंट है I डैश वो क्या हो जाएगा, एक करंट बाहर निकला प्लस ले लिया, वही अंदर आ गया माइनस ले लिया, तो थ्रेडिंग करंट यहाँ पे कितना हो जाएगा बेटा अपने पास जीरो के बराबर हो जाएगा, ठीक है। आया समझ की नहीं आ गया? यस सर, ये वाला फंडा अपन देख चुके हैं पहले, पक्का। चलें, स्टेटमेंट पूरा क्लियर है, इक्वेशन पूरी क्लियर है, ठीक है। तो साइन कन्वेंशन क्या होता है करंट के लिए भाई, अगर आपने जिस डायरेक्शन में थ्रेड, जैसे मान लो अपने पास ये एम्पीरियन लूप है, ठीक है, और मैंने इसको अगर ऐसे ट्रेस करा है, मान लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है, तो अगर मैंने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ट्रेस करा है तो मेरी बात पर जरा गौर करना, अच्छे से गौर करना।
करंट अगर ऐसे बाहर निकला, ठीक है, तो ये जो करंट ऐसे बाहर निकला, इसके लिए आपके स-, आपके जो हाथ है ना वो ऐसे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही ट्रेस हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपने लूप को ट्रेस करा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, अगर आपने लूप को ट्रेस करा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और करंट के सहारे से अगर आप इसके सहारे चलें करंट ऊपर, तो चारों उंगलियां जो ऐसे कर्ल हो रही है ना, वो लूप के डायरेक्शन में ही अगर कर्ल हो रही हैं तो आप इसको लेके चलेंगे पॉजिटिव। अब देख लो बेटा, ऑब्वियसली ये जो करंट होगा ये नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, और जो ट्रेसिंग हो चुकी है लूप की वो आपको दिख रही है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। ये जो ट्रेसिंग है लूप की वो है anti clockwise, tracing is anti clockwise, tracing is anti clockwise. Tracing कैसी हो रही है बेटा, एंटी क्लॉकवाइज हो रही है। अब जरा गौर करना मेरी बातों पर अच्छे से। करंट अगर नीचे की तरफ गया तो लूप को आप ट्रेस करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। कैसे ट्रेस करेंगे, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो लेकिन असलियत में लूप का ट्रेसिंग कैसा था, एंटी क्लॉकवाइज ऑपोजिट हो गया, तो आप इस करंट को फिर आप माइनस लेके चलेंगे। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो गया? Sign convention is all done for you, clear? पक्का? चलें, ओके डन। तो उस हिसाब से पॉजिटिव नेगेटिव आता है। यहाँ पे आप जरा देख सकते हैं, करंट अगर एग्जिट ले रहा था तो मैंने जिस तरह ट्रेस करा उसको मैंने करंट को प्लस मान लिया I one को, और आई टू हो जाएगा माइनस। दोनों अगर बराबर होते तो मैं एकदम ही आंसर जीरो कोट कर देता, ठीक है। अब मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो हम निकालने वाले हैं वो निकालने वाले हैं एक लंबे एक मोटे सिलेंडर के पहले आउटसाइड निकालेंगे, फिर ऑन द सरफेस निकालेंगे, उसके बाद फिर निकालेंगे lying, uh, at a point lying inside the cylinder, ठीक है। तो अब जरा गौर किया जाए इस पर अच्छे से। जब आप इनसाइड निकालते हो, पहली बात ये समझ लेना आर क्या होता है, तो आर होता है distance of the point from the axis. R होता है distance of the point from the axis, और बड़ा वाला आर होता है रेडियस ऑफ द सिलेंडर, बड़ा वाला आर होता है रेडियस ऑफ द सिलेंडर, ठीक है। मेरी बातों पर जरा गौर करेंगे आप अच्छे से तो ही मजा आएगा। ये अपने पास एक अपन ने मान लिया है सिलेंडर, बोलो हाँ कि ना, ठीक है। ये अपने पास अपन ने मान लिया है सिलेंडर, बोलो हाँ कि ना। अब उसके बाद क्या रहेगा भाई, ये रहेगा अपने पास में इसका एक्सिस, ठीक है। अब इसके बाद जो करंट इसमें से निकल रहा है ना वो सट करके ऐसे निकल रहा है, ठीक है। करंट जो निकल रहा है ना उसमें से वो ऐसे करके निकल रहा है सट, करंट ऐसे करके निकल गया, ठीक है। अब आप यार जिस पॉइंट पे निकालना चाहो तो मैं आपको पहले एक बार ये फ-, फंडा कंफर्म कर दूं। अगर आपका जो पॉइंट है वो आउटसाइड है, अगर आउटसाइड निकालना है तो फॉर्मूला होता है टू के आई ओवर आर, ठीक है। ये तो वही वाला फॉर्मूला जो कि इन्फिनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट वायर के लिए होता था, ठीक है, आउटसाइड वाले पॉइंट पे। अगर अच्छा यहाँ पे B is inversely proportional to R हो गया, इसलिए आउटसाइड ग्राफ नीचे गिर रहा है। इनसाइड क्या होता है, इनसाइड होता है टू के आई ओवर आर का स्क्वायर इंटू आर होता है, तो बी इज प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो इनसाइड में मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन बढ़ रहा है, ठीक है। और अगर आप पहुंच चुके हो ऑन द सरफेस, अगर आप कहां पहुंच चुके हो ऑन द सरफेस, तो ये जो आर है ना इसकी वैल्यू कैपिटल आर के बराबर हो जाएगी, तो आर से आर कट जाएगा, टू के आई बाई आर आ जाएगा, ठीक है। तो ऑन द सरफेस अगर आप देखोगे तो two K I by R is going to be the formula. क्या आपके दिमाग में ये सब चीजें क्लियर हो चुकी हैं? तो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो मैक्सिमाइज हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो मैक्सिमम आ रहा है वो आ रहा है ऑन द सरफेस, तो अपन इसको बोलेंगे बी मैक्सिमम। मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो मैक्सिमम आ रहा है वो आ रहा है ऑन द सरफेस. मेरे ख्याल से आपके दिमाग में ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। मैं चाहूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट लें और जल्दी से जल्दी लें, तुरंत से पहले। पक्का पूरा फंडा क्लियर है? यस सर क्लियर है, ठीक है। निपटाएं इसको भाई साहब, ग्राफ बना लो, इसमें गलती बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। ओके सर, पूरा फंडा क्लियर हो चुका है, आगे बढ़ा जाएगा इसमें अब। Okay, a long straight solid metal rod जिसका रेडियस है 4 centimeter carries a current of 2 ampere uniformly distributed over its cross section. Find the magnetic field induction at a point distant 3 centimeter from the axis of the wire. भाई इसका रेडियस खुद का कितना है, मतलब जो कैपिटल आर की वैल्यू है, कैपिटल आर की जो वैल्यू है वो है 4 सेंटीमीटर, और उसके बाद जिस पॉइंट पे आपको निकालना है उस पॉइंट की दूरी कितनी है सर, उस पॉइंट की दूरी है 3 सेंटीमीटर। और उसके बाद क्या पूछा है भाई साहब, जो करंट है वो कितना है, करंट है सर 2 एम्पियर, करंट है सर 2 एम्पियर। अब आपसे क्या पूछा हुआ था, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन ना, और तो कुछ नहीं, ठीक है सर। तो ये जिस पॉइंट पे आपको निकालने के लिए बोल रहे हैं ना वो इनसाइड वाला पॉइंट हो गया बेटा। भाई रेडियस है 4 सेंटीमीटर और आपसे निकालने को बोल दिया है 3 सेंटीमीटर पे, मतलब क्या हो जाएगा इनसाइड वाला पॉइंट। तो इनसाइड वाले में जो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टू के आई बाई आर का स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा आर। कोई दिक्कत? टू के आई बाई आर का स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा आर। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है, ऐसा पूरा क्लियर है, बस फॉर्मूले में मतलब वैल्यूज पुट कर दो और क्या बचा, टू के का मतलब क्या है 10 की पावर माइनस सात, टू के आई कितना है, आई अपने पास कितना है सर 2, तो टू के आई और आर कितना है अपने पास में 3 सेंटीमीटर, तो 3 सेंटी मतलब 10 की पावर माइनस दो अपॉन नीचे क्या आ जाएगा बेटा अपने पास बड़े वाले आर का स्क्वायर, तो 4 का स्क्वायर करेंगे 16, 10 की पावर माइनस दो का स्क्वायर करेंगे 10 की पावर माइनस चार, ठीक है। तो अब मेरी बात सुनते हुए चलना, नंबर नंबर पहले खेल लूँ क्या मैं मैं सोच रहा था ऐसा कि नंबर नंबर पहले खेल लेता हूँ। तो टू टू का कितना है 4, तो 4 ने काटा है इसको तो 4 से काटा, तो थ्री बाई फोर तो इसमें अलग से बच ही रहा है। अब जरा पावर खेल लो अच्छे से एक बार, तो अच्छा ये सही होगा ना पूरा, हाँ सही, पूरा सही हो चुका है। Ten to the power minus nine plus five करोगे तो 10 की पावर कितना हो जाएगा माइनस का 5, तो बी अपने पास कितना हो जाएगा 0.75 और क्या हो जाएगा 10 की पावर माइनस का 5 टेस्ला। बस बात ही खत्म हो गई, डन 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 डन।
डन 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 डन, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो भाई साहब, फिर अपन कहानी में आगे बढ़ेंगे। क्लियर है? Three two one ready go, super clear, super done sir. चलें, ओके, अब यहाँ पे आते हैं सोलेनॉइड में। तो सोलेनॉइड में जो मैग्नेटिक फील्ड के इंडक्शन का जो फाइनल रिलेशन आता है वो क्या आता है, जरा इस पे गौर किया जाए। ये रहा अपने पास में करंट कैरिंग सोलेनॉइड, ठीक है, ये रहा अपने पास में करंट कैरिंग सोलेनॉइड। तो अभी तो बस दिखाया था सोलेनॉइड, अब इसमें से पास करवाते हैं अपन करंट, बेतहाशा करंट इसमें से पास कर रहा है, ठीक है। अब जब करंट पास करेगा तो क्या होगा भाई, मैंने क्या सिखाया था कि जब भी करंट पास करेगा ना तो इसमें इसके आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। अब सोलेनॉइड की जो खास बात है ना वो ये है कि सोलेनॉइड की जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ना वो रिजेंबल करती है that magnetic field of the bar magnet, ठीक है। सोलेनॉइड की जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ना वो रिजेंबल करती है to the magnetic field just like that of the bar magnet, just like that of the bar magnet, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो फॉर्मूला है ना अपने पास B is equals to mu naught N I, मैं इसको बोलता हूँ B is equals to Munni, ठीक है। क्या बोलते हैं अपन इसको, मुन्नी कहते हैं। अब जरा ध्यान देना, म्यू नॉट की वैल्यू क्या होती है, तो sir mu naught by four pi is दस की पावर माइनस सात, तो आप इसको ऐसे कर सकते हो mu naught is equals to four pi ten to the power minus seven, ठीक है। उसके बाद I is the amount of current, लेकिन एन के बारे में अच्छे से ध्यान रखना बेटा। एन जो होता है ना ये नॉर्मल चीज नहीं है बेटा, N is the number of turns, लेकिन सिर्फ नंबर ऑफ टर्न्स नहीं है, ये है number of turns per unit length, ये है number of turns per unit length, कि एक यूनिट लेंथ पे, एक यूनिट लेंथ पे कितने नंबर ऑफ टर्न्स आएंगे उसकी यहाँ पे बात होती है। आया समझ? यहाँ पे बात होती है number of turns per unit length की। यस सर, क्लियर हो चुका है भाई। सेम फॉर्मूला टोरॉइड के लिए भी रहता है, ठीक है, सेम फॉर्मूला जो है वो टोरॉइड के लिए भी रहता है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज क्या है ना, अगर आप मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन निकालते हो नियर द एंड्स, समझ रहे हो मेरी बात, अंदर हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन बिल्कुल यूनिफॉर्म है, अंदर हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन भाई जितना यहाँ पे उतना यहाँ पे उतना ही यहाँ पे उतना ही यहाँ पे उतना ही यहाँ पे उतना ही यहाँ पे, हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन बिल्कुल सेम होता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा नियर द एंड्स जाते हो, यहां चले गए या मान लो आप यहां चले गए नियर द एंड्स, तो नियर द एंड्स पे क्या होता है कि मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन हाफ हो जाता है। वैसे अंदर क्या होता है म्यू नॉट एन आई, और यहाँ पे क्या हो जाएगा mu naught N I by two. यहाँ पर भी क्या हो जाएगा भैया mu naught N I over क्या हो जाएगा टू, इस वाले पॉइंट पर भी, ठीक है। बाकी अंदर वाले हर पॉइंट पर म्यू नॉट एन आई के बराबर रहेगा। तो वो चीजें यहाँ पे लिख करके रखी हैं, मैं चाहूंगा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें पहले तो। Three two one ready go, super clear, super done, yes sir, clear हो चुका है। उसके बाद आते हैं force on a current carrying conductor placed in a magnetic field, ठीक है भाई। अगर तुम्हारे पास कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है और उसे तुमने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया तो उसके ऊपर फोर्स तो काम करेगा ही करेगा ना। इसके पीछे का लॉजिक मैं पहले बता चुका हूं। मैंने क्या बताया था, किसी भी स्पेस में अगर दो या दो से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरेक्शन होगा तो वहां पर एक फोर्स तो काम करना लाजमी सी बात हो जाती है, फोर्स तो काम करता ही करता है, ठीक है। तो वो फोर्स को निकाला कैसे जाता था बेटा, वहां पे फॉर्मूला था Q V B sine theta, तो वहां पे तो एक चार्ज को फेंका गया था, दैट्स वाई, ठीक है। लेकिन अगर मान ले ऐसा होता है कि एक बाकायदा करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक है, इस करंट कैरिंग कंडक्टर के आसपास क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड, उसको बोलते हैं इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन जो सर यहां पे बना करके रखी है ना, this is the external magnetic field, ये जो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बना करके रखी है ना, this is the external magnetic field. और जब इसमें से करंट पास करेगा तो उसके आसपास क्या प्रोड्यूस होगी, इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड। दोनों में होगा इंटरैक्शन, और जब दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड्स में इंटरैक्शन होगा तो वहां पे काम करेगा फोर्स। फिर से बोल देता हूं, जब दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड्स में इंटरैक्शन होगा तो वहां पे काम करेगा फोर्स। तो भैया इस करंट कैरिंग कंडक्टर पे भी तो फोर्स काम करना स्टार्ट कर देगा। अब वो फोर्स अपन कैसे निकालते हैं बताऊं, सुनना मेरी बात। इस फोर्स का फॉर्मूला होता है बिल साइन थीटा। यहाँ पे जो फोर्स काम करेगा ना बेटा, इस वाले फोर्स का फॉर्मूला होता है बिल साइन थीटा। क्या फॉर्मूला होता है सर? इसका फॉर्मूला होता है बिल साइन थीटा। और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, F is equals to I को रखो बाहर और ये हो जाएगा L क्रॉस B, I को रखो बाहर और ये हो जाएगा L क्रॉस B। अब मेरी बात पे जरा गौर करना अच्छे से, ये जो L है ना ये ठीक है, देखो मैग्नेटिक फील्ड का induction is basically a vector quantity that we already know, लेकिन L जो है ना लेंथ वेक्टर, इसको वेक्टर कैसे मान लिया, इसको डायरेक्शन क्या देके रखी है, तो इसका डायरेक्शन होता है same as the direction of conventional current, ठीक है। तो directed in the direction of conventional current, directed in the direction of conventional current, directed in the direction of conventional current. जिस तरफ इलेक्ट्रॉन जाता है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में कन्वेंशनल करंट जाता है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है क्या? यस सर क्लियर हो चुका है। मैं चाहूंगा कि जल्दी से जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। Three two one ready go, super clear, super done sir. चलो तो ये रहा formula F is equals to BIL sine theta. इसके लिए कहानी क्या होती है कि करंट कैरिंग कंडक्टर होना चाहिए जो किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा हो, ठीक है। एक करंट कैरिंग कंडक्टर जिसमें करंट आई है वो किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड बी में रखा हो, उस करंट कैरिंग कंडक्टर की लेंथ जो है वो एल के बराबर हो, तो थीटा जो होता है ना, ऑब्वियसली जब मैं ऐसा लिखता हूँ ना F is equals to I L cross B, तो जो थीटा होता है वो एल और बी के बीच का ही एंगल होगा। थीटा जो होता है वो एल और बी के बीच का एंगल होगा। और एल के बारे में जरा गौर करना, एल का डायरेक्शन कहां जाएगा बेटा, जहां करंट जा रहा होता है, ठीक है। यस सर क्लियर हो गया पूरा फंडा। अब आते हैं force between two parallel linear conductors carrying current. भाई जैसे मान ले फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास यहाँ पे दो लीनियर करंट कैरिंग कंडक्टर्स नजर आ रहे हैं, ठीक है, यस सर, एक वायर ये रहा और एक वायर ये रहा। भाई एक बात सुनो, जब दोनों ही वायर्स में करंट है तो दोनों ही वायर अपने आसपास क्या प्रोड्यूस करेंगे सर, दोनों ही वायर अपने आसपास प्रोड्यूस करेंगे मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अब इन दोनों मैग्नेटिक फील्ड में होगा इंटरेक्शन, और जब दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड्स में इंटरेक्शन होता है तो फिर वहां पे क्या काम करता है सर, फोर्स काम करता है। बोलो कोई दिक्कत वाली बात है क्या? पक्का ये वाला फंडा समझ में आ गया।
अगर किसी भी स्पेस में दो या दो से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स एग्जिस्ट करेंगी, इंटरैक्ट करेंगी, तो वहां पे एक फोर्स काम करेगा, जो कि यहाँ पे करेगा फोर्स काम, ठीक है। तो भाई देख क्या होता है, पहला वाला कंडक्टर दूसरे वाले पे फोर्स लगा देगा, दूसरा वाला कंडक्टर पहले वाले पे भी फोर्स लगा देगा। तो भाई अपन को निकालना है कितना फोर्स किसने लगाया किसके ऊपर, कितना फोर्स किसने लगाया किसके ऊपर। तो यहाँ पे टर्म्स है ना वो क्या लिखे हुए देखो, F2 का मतलब क्या हो जाएगा, force on the second carrying current carrying conductor, ठीक है, दूसरे वाले पे कितना फोर्स लग गया। F1 का मतलब क्या है, पहले वाले पे कितना फोर्स लग गया। B1 का मतलब क्या है कि भाई पहले वाले की मैग्नेटिक फील्ड क्या है, और B2 का मतलब क्या है कि दूसरे वाले की मैग्नेटिक फील्ड क्या है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ना आप लोगों के लिए ये दो फॉर्मूले जो क्लियर कर देता हूँ। देखो मेरी बात, जब फोर्स, देखो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, बिल साइन थीटा, ठीक है। अब एक बात को बताऊं, देख क्या होता है, जब मैं इस पे निकालूंगा, दूसरे वाले पे निकालूंगा फोर्स, ठीक है, तो बस मैग्नेटिक फील्ड में पहले वाले की लूंगा, बाकी करंट दूसरे वाले का ही है और लेंथ दूसरे वाले का ही है। तो भैया लेंथ तो गया ऊपर की तरफ, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड तो गया अंदर की तरफ, तो एंगल इज 90 डिग्री, ठीक है। तो साइन 90 कितना होता है, वो तो 1 होता है। अब देख क्या है, जब फोर्स निकालना है पहले वाले पे, ठीक है, तो करंट किसका लेंगे, पहले वाले का, लेंथ किसका लेंगे, पहले वाले का, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड किसकी लेंगे सर, दूसरे वाले की मैग्नेटिक फील्ड लेंगे। किसके लेंगे अपन, दूसरे वाले की मैग्नेटिक फील्ड लेंगे। अब यहीं पर सुनना, जब फोर्स निकालना है दूसरे वाले पे, ठीक है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, बिल, और फिर साइन थीटा होता है एब्सोल्युटली। जब फोर्स निकालना है ना दूसरे वाले करंट, करंट कैरिंग कंडक्टर पे, तो करंट किसका लेंगे, दूसरे वाले का, लेंथ किसका लेंगे, दूसरे वाले का, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड कौन सी लेंगे, पहले वाले की लेंगे, ठीक है। मजे की बात क्या है कि जब आप यहाँ पे निकालते हैं ना फोर्स पर यूनिट लेंथ, जब आप यहाँ पे निकालेंगे ना फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो मजे की बात यह है कि फोर्स का फॉर्मूला ऐसा आता है two K I one I two over R, ठीक है। ये फोर्स पर यूनिट लेंथ है, न्यूटन में नहीं है, न्यूटन पर मीटर में, ठीक है। और जब आप यहां पर भी निकालते हैं ना फोर्स पर यूनिट लेंथ, जब आप यहां पर भी निकालेंगे ना फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो जो फोर्स का फॉर्मूला आ जाएगा F2, वो क्या आ जाएगा, twice of K I one I two over R आ जाएगा। आर क्या है, इन दोनों के बीच का सेपरेशन डिस्टेंस है, ठीक है। ये कलर तो जमा ही नहीं यहाँ पे। आर क्या है यहाँ पे बेटा, आर है इन दोनों के बीच का सेपरेशन डिस्टेंस, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला पूरा क्लियर हो गया है क्या भाई? जल्दी से मुझे कंफर्मेशन दो कि तुम्हें यहाँ तक की बात पूरी शानदार तरह से समझ में आ गई है, बोलो हाँ कि ना। यस सर, पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। चलें इसको निपटाया जाए। अब आते हैं torque on a current loop, magnetic dipole पे टॉर्क कितना काम करेगा। तो भाई साहब देख क्या होता है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल नॉर्थ पोल यहाँ पे लगा हुआ है, साउथ पोल यहाँ पे लगा हुआ है। इस बार एक नॉर्मल सा वायर नहीं है, इस बार बाकायदा पूरा एक स्क्वायर लैमिना है, एक रेक्टेंगुलर लैमिना है जिसमें करंट है भाई। तो एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से प्रोड्यूस हो गई, और दूसरा जो ये करंट कैरिंग वायर है एक इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड इसने प्रोड्यूस कर दी, दोनों में होगा इंटरेक्शन और फिर फोर्स काम करेगा। लेकिन मजे की बात क्या है कि भाई फोर्स जो काम करेगा ना इस रेक्टेंगुलर लैमिना के ऊपर, वो इसको घुमा के रख देगा, रोटेशन करवा देगा, मतलब उसको अपन बोलते हैं टॉर्क, ठीक है। आया समझ के नहीं आ गया? एक बार जो रिक्वायर्ड थ्योरी है वो पढ़ लो, उसके बाद फिर अपन कहानी में इसमें आगे बढ़ते हैं।
चलें भाई, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। यस, ये थ्योरी अपन ने पढ़ ली, ठीक है। अब जरा मैं आपको ना इसके टॉर्क के बेसिक फॉर्मूले के ऊपर लेकर के आता हूँ भाई। तो देखो यहाँ पे शुरुआत कैसे होती है, अपने पास एक मान लेते हैं रेक्टेंगुलर लैमिना है जिसके अंदर करंट है, ठीक है, और यहाँ पे ना एक मैग्नेटिक फील्ड काम करी जो कि एक्सटर्नली प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड होने वाली है, ठीक है। अब इसके ऊपर क्या होता है, जो टॉर्क का फॉर्मूला काम करता है उस टॉर्क का फॉर्मूला होता है नबी sine alpha, N A B I Nabi sine alpha. अरे याद करने के तरीके हैं रे, और कुछ नहीं है, ठीक है, याद करने के तरीके हैं। तो टाउ इज इक्वल्स टू क्या आ गया है, टॉर्क जो काम करेगा वो आ चुका है N A B I sine alpha. N क्या है यहाँ पे, एन है टोटल नंबर ऑफ टर्न्स। जरूरी नहीं है कि एक ही टर्न का अपने पास ये लैमिना हो, ऐसे बहुत सारे वाइंडिंग के टर्न्स अपने बन सकते हैं, ठीक है। तो अपने पास ये एन है नंबर ऑफ टर्न्स, एक होगा तो एन की वैल्यू वन ले लेना। ए क्या होता है, area of cross section, area, area of the loop basically. उसके बाद बी क्या होता है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड। ध्यान रखना इस बात का बेटा हमेशा, ये जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ना, this is the external magnetic field only. ये जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ना, this is the external magnetic field only. I क्या होता है, I is the current on the loop. उसके बाद अल्फा कौन सा एंगल होता है, जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से। Alpha is the angle made between, alpha वो एंगल है बेटा, अल्फा वो एंगल है बेटा जो कि अपने पास मैग्नेटिक फील्ड और नॉर्मल के बीच में बनता हुआ एंगल है। क्या बोला मैंने भाई, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड और इस लैमिना का जो नॉर्मल है उसके बीच में बनने वाले एंगल को बोलते हैं अल्फा। तो alpha is the angle made between the normal, जो प्लेन के नॉर्मल है, normal to the plane and the external magnetic field, ठीक है, normal to the plane and the external magnetic field, ठीक है। इस प्लेन के नॉर्मल और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड बी के बीच में जो एंगल है, इस प्लेन के नॉर्मल और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड बी के बीच में जो एंगल है उसे अपन कहते हैं अल्फा। इस बात का खास ध्यान रखना, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ऐसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर ऐसा होता है कि लैमिना ऐसा है, ये अपने पास स्क्वायर लैमिना है, ठीक है, मान लिया अपने पास लैमिना ऐसा है और इसमें से ना करंट जा रहा है कुछ इस तरह से, करंट को जाने दे भाई, कोई दिक्कत नहीं है, करंट जा रहा है अपने पास, मान लेते हैं कुछ इस तरह से। अब जैसे यहाँ पे मान लेते हैं कि जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है ना, वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड यहाँ जा रही है, मान लेते हैं एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो है ना वो इस तरफ काम कर रही है। तो एक बात तो क्लियर है भाई, अल्फा जो एंगल है वो बी और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल है। बी तो स्मार्ट बोर्ड के प्लेन में ही है, लेकिन जो एरिया वेक्टर है ना वो स्मार्ट बोर्ड के परपेंडिकुलरली बाहर निकलेगा, तो एंगल विल बिकम 90 डिग्रीज। आप समझ पाए मेरी पूरी बात को? तो ये जो चीज़ें मैंने यहाँ पे लिख करके रखी है, मैं चाहूंगा आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें। टाउ का जो फॉर्मूला है वो बन चुका है N A B I sine alpha, हो चुका, यस सर क्लियर हो चुका है, ठीक है। चलें इसके बाद क्या आता है, स्पेशल केस आता है कि अगर if the coil is set with its plane parallel to the direction of magnetic field, मतलब वही वाला केस जो मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि भाई जैसे मान लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड सारी की सारी इस तरफ जा रही है, ठीक है, मान लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जो है ना वो सारी की सारी कहाँ जा रही है, इस तरफ जा रही है। ये अपने पास है डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, और यहाँ पे अपने पास जो लैमिना है ना वो लैमिना अपन ने ऐसे रख दिया, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ये अपन ने लैमिना ऐसे रख दिया है, तो ये लैमिना में करंट पास कर रहा है, इस लैमिना में क्या पास कर रहा है, इस लैमिना में करंट पास कर रहा है कुछ इस तरह से। इस लैमिना में क्या पास कर रहा है सर, इस लैमिना में करंट पास कर रहा है कुछ इस तरह से। अब मेरी बात सुनते हुए चलना अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे ये करंट कैरिंग लैमिना था, इसका जो एरिया वेक्टर होगा ना बेटा, वो एरिया वेक्टर इज बेसिकली, इसका जो एरिया वेक्टर होगा इज परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स, इसका जो एरिया वेक्टर होगा वो परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इसका जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है वो इस बोर्ड के प्लेन में ही है, तो एंगल बिकम्स 90 डिग्री। वही कार्यक्रम यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक। अच्छा वो थीटा में लिखा हुआ है, अपन तो वैसे कर लेते ना, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है। टाउ इज इक्वल्स टू ना बी साइन अल्फा, और यहाँ पे अल्फा की वैल्यू कितनी है 90 डिग्री, यहाँ पर अल्फा की वैल्यू कितनी है 90 डिग्री। अगर अल्फा की वैल्यू 90 डिग्री है तो टॉर्क क्या हो जाएगा एन ए बी आई, और साइन 90 क्या होता है सर, साइन 90 की वैल्यू होती है 1 के बराबर। बात ही खत्म हो गई, इतनी सिंपल सी सुंदर सी बात थी। बताएं कि आपको यहाँ तक का फंडा क्लियर हो गया? यस सर, यहाँ तक का फंडा अपने को सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है। Yes sir, clear. उसके बाद दूसरा वाला क्या है, if the coil is set with its plane perpendicular to the direction of magnetic field. इसका मतलब ये है कि मैग्नेटिक फील्ड जो है ना, जैसे मान ले वो इस तरफ जा रही है और कॉइल जो है ना वो ऐसे रखा हुआ है, तो पता है क्या हो जाएगा यहाँ पे, जैसे मान ले अब इसमें क्या है, जैसे मान ले कि अब मैग्नेटिक फील्ड मान ले उस तरफ जा रही है, ठीक है, उस तरफ जान दे ईजी रहेगा, तो वैसे इस तरफ भी ले ले कोई दिक्कत नहीं, एंगल 180 का बन जाएगा, इस तरफ ही ले लेते हैं, ठीक है, खुश। अब देख मेरे पास ये अपने पास लैमिना है, तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है टक करके, सॉरी इसका जो एरिया वेक्टर है वो टक करके इस तरफ चला गया, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड हमने इस तरफ मान के रखी थी, तो एंगल बिकम्स कितना 180 डिग्री, साइन 180 कितना होता है जीरो होता है, या अगर ठीक है वो वाला फंडा जीरो, मतलब वो वाला फंडा क्लियर हो गया तो टॉर्क जीरो हो जाएगा। या तो ऐसे मान ले लैमिना, इसका एरिया वेक्टर उस तरफ काम कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड भी उस तरफ काम कर रही है, एंगल बिकम जीरो, साइन जीरो भी जीरो होता है, तो वहां से टॉर्क की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, टॉर्क की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी जीरो। ये वाला फंडा पूरा क्लियर। ये अपने पास case number, special case number 2 था, इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेंगे बेटा, ठीक है सर, क्लियर। चलो अब आते हैं बेसिक गैल्वेनोमीटर के ऊपर। तो गैल्वेनोमीटर क्या करता है, गैल्वेनोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जो कि डिफ्लेक्शन पर बेस्ड डिवाइस है, और गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन तब शो करेगा जब उसके थ्रू करंट पास करेगा, ठीक है। तो galvanometer is a device which is used to detect the presence of current in the circuit, ठीक है। सर्किट में करंट होगा तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आएगा। आप देख सकते हैं अभी galvanometer is at zero deflection position, अभी जो गैल्वेनोमीटर है वो जीरो डिफ्लेक्शन के पोजीशन पे है। जब करंट में पास करवाऊंगा तो गैल्वेनोमीटर में यहां वहां डिफ्लेक्शन हो सकता है। तो galvanometer is a device which is used to detect the presence of current in the circuit, ठीक है।
अब गैल्वेनोमीटर जो है ना वो डिफ्लेक्शन पर बेस्ड डिवाइस होता है। गैल्वेनोमीटर के जो कांटा है ना उसमें आता रहता है डिफ्लेक्शन, तो गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन पर बेस्ड डिवाइस होता है ना। उसके बाद क्या लिखा हुआ है कि whenever current passes through a galvanometer, जब भी करंट पास करेगा थ्रू अ गैल्वेनोमीटर तो उसके अंदर डिफ्लेक्शन आएगा। वही तो अपन ने कहा था कि डिफ्लेक्शन पर बेस्ड डिवाइस होता है गैल्वेनोमीटर। ये इसके की फीचर्स होते हैं बेटा। मैं चाहूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट एक बार ले लें। हो गया पक्का, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर के ऊपर। ये गैल्वेनोमीटर का बहुत ही पुराना वर्जन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये अपने एग्जाम्स पर्सपेक्टिव के हिसाब से, ठीक है। तो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर का ये अपने पास रहता है सेटअप। यहाँ पे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होती है, बीच में अपने पास एक ये करंट कैरिंग लैमिना होता है और अंदर डाल के रख दिया सॉफ्ट आयरन कोर। तो सॉफ्ट आयरन कोर से इसका जो रिस्पॉन्स है ना वो काफी बढ़ जाता है ना। अब यहाँ पे हो क्या रहा है कि जब इसमें से करंट पास करेगा तो देखो भैया एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड तो पहले से ही मौजूद है, जब इस लैमिना में से करंट पास करेगा तो ये प्रोड्यूस करेगा एक इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड। अब आएंगी यहाँ पे दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड्स और दोनों ही मैग्नेटिक फील्ड्स में होगा इंटरैक्शन। जब भी किसी भी स्पेस में दो या दो से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरैक्शन होता है तो उस पर्टिकुलर स्पेस में काम करना लगता है फोर्स, ठीक है। इस पर्टिकुलर स्पेस में क्या काम करना शुरू कर देगा, फोर्स काम करना शुरू कर देगा। तो फोर्स किसके ऊपर काम करेगा, रेक्टेंगुलर लैमिना के ऊपर फोर्स काम करेगा। और जब इस रेक्टेंगुलर लैमिना के ऊपर फोर्स काम करेगा, जब इस रेक्टेंगुलर लैमिना के ऊपर फोर्स काम करेगा तब इस लैमिना में आ जाएगा टक करके डिफ्लेक्शन। लैमिना में क्या आ जाएगा सर, डिफ्लेक्शन आ जाएगा। और जब लैमिना में डिफ्लेक्शन आ जाएगा तो हम इसको बाहर से देख कर क्या समझ जाएंगे कि हाँ भैया अगर लैमिना में डिफ्लेक्शन आ रहा है मतलब इसके अंदर करंट की प्रेजेंस है। तो गैल्वेनोमीटर का जो पर्पज है वो हो गया सर, ठीक है। अब जरा गौर करें, जब इसमें ये डिफ्लेक्शन आएगा ना तो मतलब इसके ऊपर एक टॉर्क काम कर रहा है, ठीक है। तो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कहते हैं। एक काम करो ना, पहले एक बार जरा इसका स्क्रीनशॉट तो ले लो, एक बार तुम इतनी पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद फिर तुमको मैं डेरिवेशन पे लेके आता हूं, ठीक है। Its working is based on the fact that when a current carrying coil is placed in a magnetic field, it experiences a torque. ठीक है। अब डेरिवेशन की जो उसकी स्टार्टिंग होती है ना वो ऐसी होती है कि इसमें जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है, इसमें जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है वो कितना होता है सर, जिस टॉर्क ने डिफ्लेक्ट करा उसका फॉर्मूला होता है नबी साइन अल्फा, ठीक है। अब अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, सुनो मेरी बात, मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर है, अल्फा की वैल्यू हो जाएगी 90, तो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कितना हो जाएगा नब्बे, एन ए बी आई के बराबर, नबी के बराबर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि एक रिस्टोरिंग टॉर्क नाम की भी चीज होती है। अगर ये सिस्टम पूरा इक्विलिब्रियम में है, अगर ये सिस्टम पूरा इक्विलिब्रियम में है तो यहाँ पे काम करेगा क्या, एक रिस्टोरिंग टॉर्क काम करेगा। क्या काम करेगा सर, यहाँ पे एक रिस्टोरिंग टॉर्क काम करेगा। अब जरा मेरी बात को सुनना अच्छे से, ठीक है।
भाई अपन एक छोटा सा वेरिएबल लेते हैं के, ठीक है। ये जो छोटा सा वेरिएबल के है ना, ये है तुम्हारे पास कि कितना टॉर्क तुम्हें चाहिए per unit angle of twist, ठीक है। एक बात सुन, अगर ये ज्यादा ट्विस्ट होगा तो इसके अंदर ज्यादा रिस्टोरिंग टॉर्क काम करेगा, ठीक है। अगर ये कम ट्विस्ट होगा तो इसके अंदर कम रिस्टोरिंग टॉर्क काम करेगा। तो भाई मतलब इसका मतलब ये कि ज्यादा, अगर ज्यादा एंगल ऑफ ट्विस्ट है तो उसको ज्यादा समय लगेगा, ज्यादा रिस्टोरिंग टॉर्क लगेगा, ठीक है, उसको रिस्टोर करने के लिए। तो ऐसे मान लेते हैं कि K is the restoring torque per unit angle of twist, ठीक है। एक यूनिट एंगल ऑफ ट्विस्ट पे, एक यूनिट एंगल ऑफ ट्विस्ट पे जो रिस्टोरिंग टॉर्क है वो के के बराबर है। तो जब थीटा का एंगल ऑफ ट्विस्ट होता है तो वहां पर जो रिस्टोरिंग टॉर्क हो जाएगा वो हो जाएगा के टाइम्स थीटा के बराबर। बोलो हाँ कि ना, ठीक है, बोलो हाँ कि ना। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। अब जैसे ही ये सिस्टम पूरा इक्विलिब्रियम में आ चुका है, ठीक है, the system is in equilibrium, system आ चुका है इक्विलिब्रियम में, है ना, सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम। तो एक बात तो लाजमी है कि भाई इसका जितना ज्यादा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है उतना ही इसका रिस्टोरिंग टॉर्क है, जितना इसका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है उतना ही इसका रिस्टोरिंग टॉर्क है। तो अपन एक काम कर देंगे, N A B I is equal to अपन कर देंगे के थीटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो I is equal to हो जाएगा के अपॉन एन ए बी, क्या हो जाएगा, I is equal to K upon N A B into हो जाएगा थीटा। और जरा ध्यान देना, ये जो K upon N A B लिखा है ना, इसे कहा जाता है गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट। तो I is equal to क्या हो जाएगा, G theta. I is equal to क्या हो जाएगा, जी थीटा। यहां से आप एक बात और समझ सकते हैं कि जितना ज्यादा करंट उतना ज्यादा डिफ्लेक्शन, और जितना कम करंट उतना कम डिफ्लेक्शन। जितना ज्यादा करंट उतना ज्यादा डिफ्लेक्शन, जितना कम करंट उतना कम डिफ्लेक्शन। तो I is equal to आ जाएगा जी थीटा, और जी का मतलब होता है गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट, और गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट का एक्सप्रेशन कितना हो जाएगा, के अपॉन एन ए बी। जल्दी बताएं कि आपको यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है, कमेंट सेक्शन में बताते हुए चलना बेटा, ठीक है sir. Okay done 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 done, ये अपना पूरा फंडा क्लियर हो चुका है। ओके ओके ओके। अब जो की पॉइंट्स है फ्रॉम थ्योरी उसको देख लिया जाए कि deflecting torque the coil rotates and the phosphor bronze strips gets twisted, ठीक है। As a result of it, a restoring torque tries to bring it into its own position, ठीक है। The restoring torque, uh, tries to restore the coil back towards its original configuration. और इक्विलिब्रियम पोजीशन में क्या होता है कि डिफ्लेक्टिंग टॉर्क इक्वल टू क्या हो जाएगा, रिस्टोरिंग टॉर्क, जो कि अपन ने यहाँ पे लिख करके रखा भी हुआ था, ठीक है। ओके सर, ये बेसिक बेसिक पैरामीटर समझ में आ गए। यही डेरिवेशन के पूरे स्टेप्स थे, आई प्रोपोर्शनल टू थीटा। मैं चाहूंगा इसका भी तुम स्क्रीनशॉट लेके रख लो ताकि एकदम अपना जो कंटेंट है वो सटीक चलता रहे, ठीक है सर। ओके डन। उसके बाद फिर अपन आते हैं current sensitivity of the galvanometer के ऊपर। किसके ऊपर आएंगे, current sensitivity of the galvanometer. तो इसका जो रिक्वायर्ड पार्ट है ना, मैं उसको एक बार यहाँ पे लिख दूं। Deflecting torque is equal to कितना हो चुका था सर, रिस्टोरिंग टॉर्क हो चुका था। तो I is equal to K upon N A B into आ चुका था थीटा।
I is equals to galvanometer constant into क्या आ चुका था, थीटा आ चुका था, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब जरा अपन यहाँ पे गौर करेंगे, we will now discuss something about current sensitivity, ठीक है। तो करंट सेंसिटिविटी क्या होती है, deflection produced per unit current, ठीक है। अगर आपका डिवाइस, अगर आपका गैल्वेनोमीटर ज्यादा सेंसिटिव है तो क्या होगा, छोटे से छोटे करंट के लिए भी वो बड़ा से बड़ा डिफ्लेक्शन शो कर देगा। इसका मतलब बहुत ही सेंसिटिव डिवाइस है, ठीक है। मान ले कोई अगर गैल्वेनोमीटर है जो कि सेंसिटिव नहीं है, इसका मतलब क्या होता है कि भाई मैं करंट दिए जा रहा हूं, ज्यादा ज्यादा करंट दे रहा हूं, फिर भी डिफ्लेक्शन कम आ रहा है, ठीक है। तो डिफ्लेक्शन ज्यादा, सेंसिटिविटी ज्यादा, डिफ्लेक्शन कम, सेंसिटिविटी कम, ये वाला फंडा आपके दिमाग में मेरे ख्याल में तो सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। बताओ भाई, मेरे ख्याल में ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। तो अब यहाँ पे जरा गौर करते हुए चलना, current sensitivity is equals to ये थीटा अपॉन आई आ चुका है, क्या आ चुका है, थीटा अपॉन आई। तो थीटा अपॉन आई करूंगा तो वन अपॉन जी हो जाएगा, थीटा अपॉन आई करूंगा तो वन अपॉन जी हो जाएगा, तो वन अपॉन जी मतलब एन ए बी अपॉन के, ठीक है। तो थीटा अपॉन आई मतलब one upon G, one upon G मतलब एन ए बी अपॉन के। आपके दिमाग में ये वाला फंडा भी क्लियर हो चुका होगा। करंट सेंसिटिविटी होता क्या है बेटा, ये होता है अपने पास एंगल अपॉन करंट, मतलब radian per ampere is going to be the unit, ठीक है। पक्का ये वाला फंडा क्लियर? ओके सर। अब ऐसा ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा समथिंग अबाउट वोल्टेज सेंसिटिविटी। तो वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होता है भाई साहब, voltage sensitivity is deflection produced per unit voltage, ठीक है। तो ये अपने पास में क्या हो जाएगा, आई इंटू आर। तो यहाँ पे अपन क्या कर देंगे इसको वन अपॉन आर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा थीटा ओवर आई, ठीक है। तो थीटा ओवर आई क्या होता है, theta over I is the current sensitivity. तो ये अपने पास में क्या हो जाएगा, करंट सेंसिटिविटी अपॉन क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस। भाई ये मत सोचना कि सर ओम्स लॉ फॉलो नहीं हो रहा क्या, V is equal to तो I R होता है, आई अपॉन आर तो होता नहीं। अरे भाई साहब V is equal to I R में वी वोल्टेज होता है, क्या ये वोल्टेज है क्या? नहीं सर, वोल्टेज सेंसिटिविटी है। क्या ये करंट है क्या? नहीं सर, करंट सेंसिटिविटी है। आया समझ? जल्दी बताओ भाई, ये वाला फंडा क्लियर हुआ क्या? जल्दी बताओ ये वाला फंडा क्लियर हुआ क्या? यस सर, क्लियर तो हो गया है। ओके, तो ये अपने पास मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर के बहुत ही शानदार शानदार से पॉइंट्स होते हैं। अब आ, अब लेके आते हैं आपको शंट में एमीटर पे और वोल्ट मीटर के ऊपर, ठीक है। एमीटर में खास बात क्या होती है, एमीटर जो है वो करंट को मेजर करता है। जिस रेजिस्टर के अक्रॉस आपको करंट मेजर करना है उसके सीरीज में लग जाता है एमीटर, ठीक है। और एमीटर का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है it should be as low as possible, ठीक है। अब मैं जो बोल रहा हूँ ना, जो मैंने बोला अभी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब जो मैं आगे बोलूंगा वोल्ट मीटर के बारे में वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। वोल्ट मीटर जो होता है वो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है। जिस रेजिस्टर के अक्रॉस आपको पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए उसके पैरेलल में लगा दिया करिए आप वोल्ट मीटर को, ठीक है। और वोल्ट मीटर का internal resistance should be as low as possible, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यस सर, क्लियर है। अब देख शंट क्या होता है, तो शंट एक लो रेजिस्टेंस होता है।
शंट क्या होता है? Shunt is a low resistance placed in parallel. एक कम वैल्यू का resistance placed in parallel. Shunt is a low resistance placed in parallel. बताइए यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। Shunt is a low resistance, shunt is a low resistance which is placed in parallel. यहां तक कोई परेशानी तो नहीं हो रही है। तो करंट आ गया आई, उसमें से गैल्वेनोमीटर करंट गया, ऊपर जाएगा शंट करंट। ये वाला हिस्सा समझ में आ गया। अब देख मसला क्या होता है, सर गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में लगा क्यों दिए शंट को? अब एक बात सुनते हुए चलना, गैल्वेनोमीटर जो है ना ये आता है one of the sensitive devices में से, डेलिकेट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ये, ठीक है। अगर इसमें से बहुत हैवी करंट गलती से भी पास कर गया ना तो भाई साहब ये जल मर जाएगा। तो इसलिए होता क्या है ना कि जैसे मान लीजिए अपने पास ये गैल्वेनोमीटर है, हम्म, हम इसको सेफ गार्ड करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसमें से कभी बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ करंट पास ना कर जाए, थोड़ा बहुत करंट पास करेगा चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ करंट पास ना कर जाए। तो आप क्या करिए, आप इसके पैरेलल में एक शंट लगा दीजिए। शंट का मतलब क्या होता है, लो रेजिस्टेंस लगा दीजिए, ठीक है। तो अब जो करंट यहाँ पे आ रहा है ना, उस करंट को आपने एक रास्ता और प्रदान कर दिया है और उस रास्ते में क्या है कि रेजिस्टेंस कम है, ठीक है। तो क्या होगा कि मैक्सिमम करंट जो है ना वो ऊपर वाले पाथ में से पास कर जाएगा, तो आपका गैल्वेनोमीटर जो है ना वो सेफ गार्ड हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे जरा यहाँ पे देखते हैं, जैसे मान लो for example you have this galvanometer, यहाँ पे जो जी है ना वो गैल्वेनोमीटर को भी रिप्रेजेंट कर रहा है और गैल्वेनोमीटर के इंटरनल रेजिस्टेंस को भी रिप्रेजेंट कर रहा है। गैल्वेनोमीटर का जो जी है ना वो गैल्वेनोमीटर को भी रिप्रेजेंट कर रहा है और गैल्वेनोमीटर के इंटरनल रेजिस्टेंस को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब लगा दिया अपन ने इसके पैरेलल में क्या शंट, अपन ने लगा दिया इसके पैरेलल में क्या shunt. Shunt is a low resistance device, shunt is a low resistance device, ठीक है। अब जैसे मान ले कि करंट यहां से कितना आ रहा है भाई, करंट यहां से आ रहा है 100 एम्पियर, करंट यहां से कितना आ रहा है, 100 एम्पियर आ रहा है। अब अगर 100 एम्पियर इसमें से पास कर जाएगा तब तो गैल्वेनोमीटर जल जाएगा। तो भाई आपने ऊपर लगा दिया शंट। अब इससे फायदा क्या होता है ना कि 100 एम्पियर में से मान ले 98 एम्पियर तो ऊपर चला गया, ठीक है। तो अब भाई अच्छा हुआ ना, ऊपर क्या था, शंट था, शंट का मतलब होता है लो रेजिस्टेंस। तो इससे फायदा क्या हुआ कि जो आपने करंट सप्लाई करा तो उसमें से 98 तो ऊपर चला गया, तो गैल्वेनोमीटर में से सिर्फ 2 एम्पियर जाएगा, तो गैल्वेनोमीटर जो है ना वो सेफ गार्डेड रहेगा, सेफ गार्डेड रहेगा गैल्वेनोमीटर, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है सर। तो ये शंट का फंडा समझ में आ गया। Shunt is a low resistance which is placed in parallel. क्या बोले, shunt is a low resistance which is placed in parallel, ठीक है सर। अब यहाँ पे मसला आता है ऑल अबाउट कन्वर्जन कि भाई कैसे कैसे किस किस को अपन कन्वर्ट करेंगे, किस में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो जरा गौर करना, गैल्वेनोमीटर को आप एमीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हो, गैल्वेनोमीटर को आप वोल्ट मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो पहले मैं आपको पूरा फंडा सिखा देता हूं कि अबाउट आप कैसे एक गैल्वेनोमीटर को, आप एक गैल्वेनोमीटर को कैसे कन्वर्ट करोगे, आप एक गैल्वेनोमीटर को कैसे कन्वर्ट करोगे एमीटर में। तो गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको बस एक काम करना पड़ता है, गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करने के आपको बस एक काम करना पड़ता है कि एक लो रेजिस्टेंस, लो रेजिस्टेंस जिसको अपन शंट कहते हैं, बेसिकली लो रेजिस्टेंस, क्योंकि लगेगा पैरेलल में इसलिए शंट बोलेंगे, ठीक है। तो low resistance is placed in parallel to the galvanometer. तो भैया अगर एक गैल्वेनोमीटर को, अगर एक गैल्वेनोमीटर को अगर आप एमीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो फिर आपको उस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक शंट को प्लेस कर देना पड़ता है, ठीक है। आपको एक शंट को प्लेस कर देना पड़ता है। तो भाई जैसे मान ले कि दिस इज द गैल्वेनोमीटर, मान ले कि दिस इज द गैल्वेनोमीटर, ठीक है। अब इस गैल्वेनोमीटर के अपन ने पैरेलल में किसको प्लेस कर दिया है भाई साहब, इसमें अपन ने शंट को प्लेस कर दिया है। ये वाला फंडा क्लियर हो गया है? यस सर, शंट को प्लेस कर दिए हैं, ये वाला फंडा अपना पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक। अब जरा गौर करना क्या होता है, यहाँ पे करंट कितना आ गया, आई के बराबर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है सर। उसके बाद यहाँ से जो करंट जाएगा वो जाएगा सर आई जी के बराबर, यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं है। आई में से आई जी गया तो यहाँ पे कितना बचेगा सर, आई माइनस आई जी। कितना बचेगा, आई माइनस आई जी बचेगा। क्या आपको यहाँ तक कोई परेशानी हो रही है? नहीं सर, कोई परेशानी नहीं हो रही है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा रिलेशन समझते हुए चलना बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। अगर मुझे गैल्वेनोमीटर, अगर मेरे को गैल्वेनोमीटर करंट निकालना है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, main current into opposite resistance upon क्या हो जाएगा, समेशन ऑफ रेजिस्टेंस। तो ये अपने पास होता है एक गैल्वेनोमीटर करंट का रिलेशन। दूसरी अपन बात करते हैं शंट करंट के बारे में, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, जब मैं शंट में से जो करंट पास कर जाए वो निकालूंगा। अरे आई माइनस आई जी क्या है, ये जो आई माइनस आई जी है ये क्या है, है तो ये शंट करंट ही ना, ठीक है, शंट में से पास करने वाला। तो क्या हो जाएगा, मेन करंट इनटू क्या हो जाएगा, ऑपोजिट रेजिस्टेंस अपॉन नीचे क्या हो जाएगा, summation of resistance. Galvanometer current sorted है, शंट करंट भी सॉर्टेड है। अब देख यहाँ पे क्या होता है, एक बात सुनते हुए चलना और, ठीक है भाई। जब पैरेलल की अपन बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, पैरेलल की अपन बात कर रहे हैं, तो पैरेलल में तो वोल्टेज सेम होता है, तो वोल्टेज जो शंट पे है वही वोल्टेज जो है वो गैल्वेनोमीटर पे है। शंट में से करंट कितना पास कर रहा है, आई माइनस आई जी, और उसका रेजिस्टेंस कितना है, एस के बराबर। और गैल्वेनोमीटर में से क्या करंट पास कर रहा है, आई जी इंटू पास कर रहा है जी के बराबर। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है। तो शंट जो हो जाएगा ना वो कितना हो जाएगा, I G upon I minus I G into G हो जाएगा, ठीक है। तो ये अपने पास में हो जाएगा शंट, ये अपने पास में शंट की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फुल स्केल डिफ्लेक्शन देने वाला करंट जो है वो आईजी के बराबर होगा और जो रेंज होगा उसको अपन आई से डिनोट करते हैं। ये न्यूमेरिकल में टर्म्स ऐसे आते हैं भैया। फुल स्केल डिफ्लेक्शन मतलब आईजी, फुल स्केल डिफ्लेक्शन मतलब आईजी, और उसके बाद जो रेंज है एमीटर का वो हो जाएगा आई के बराबर। क्लियर हो चुका है। तो ऐसे आप कन्वर्ट करोगे किसी भी गैल्वेनोमीटर को किसमें, एमीटर में कन्वर्ट करोगे, ठीक है। उसके बाद इसका आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं कि कैसे आप किसी गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट कर सकते हो वोल्ट मीटर में।
कैसे आप किसी गैल्वेनोमीटर, कैसे आप किसी गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट कर सकते हो वोल्ट मीटर में, कैसे आप किसी गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट कर सकते हो वोल्ट मीटर में, जरा मेरी बातों पे गौर करते हुए चलना अच्छे से, ठीक है। कैसे आप किसी गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट करोगे वोल्ट मीटर पे, उस बात पे जरा ध्यान देते हुए चलना अच्छे से। इसके लिए बस एक काम करना पड़ता है भाई, गैल्वेनोमीटर को जब एमीटर में कन्वर्ट किया था ना, तो गैल्वेनोमीटर के सीरीज में लगाया, गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में लगाया था एक लो रेजिस्टेंस, लेकिन यहाँ पे एक हाई रेजिस्टेंस को लगाना पड़ेगा सीरीज में, सब कुछ उल्टा, ठीक है। वहां पे एक लो रेजिस्टेंस का यूज किया था, यहाँ पे एक हाई रेजिस्टेंस का यूज करेंगे, आर से कर देंगे इसको रिप्रेजेंट, ठीक है। वहां पे पैरेलल में लगाया था, वहां मतलब क्या होता है, जब गैल्वेनोमीटर को अपन ने एमीटर में कन्वर्ट किया था तो वहां पे low resistance placed in parallel, यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब वोल्ट मीटर में कन्वर्जन होगा तो एक high resistance is placed in series, एक high resistance is placed in series हो जाएगा। बोलो भाई यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो हाई रेजिस्टेंस प्लेस्ड इन क्या हो जाएगा, सीरीज हो जाएगा। अब जरा गौर करना कैसे करेंगे इस पर पूरा कार्यक्रम। अच्छा यहाँ पे पता है क्या होता है, क्या है एमीटर, क्या है ये जो पूरा सेटअप है ना बेटा, ये जो बना है तुम्हारे सामने ये पूरा setup, this entire setup itself is the ammeter, ठीक है। This entire setup is itself is the ammeter, this entire setup itself is the ammeter only, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। यस सर क्लियर है। अब जरा यहाँ पे गौर करना, तो यहाँ पे क्या होता है, अब अगर आप किसी गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना चाहोगे तो बस उसके पैरेलल, उसके सीरीज में क्या लगा देना, एक हाई रेजिस्टेंस। ये अपने पास गैल्वेनोमीटर था, ठीक है, इसके सीरीज में क्या लगा दिया है, एक हाई रेजिस्टेंस लगा दिया इसके सीरीज में। बस अब जो ये सेटअप तुम्हारे पास में बना है ना, अब जो ये सेटअप तुम्हारे पास में बना है ना, इसी को तो बोलते हैं वोल्ट मीटर। अब जो ये सेटअप तुम्हारे पास में बन गया है इसी को तो बोलते हैं वोल्ट मीटर। तो इस लिहाज से आपने गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट कर, इस लिहाज से आपने गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट कर दिया है इनटू वोल्ट मीटर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब देख नेट वोल्टेज क्या होता है, V is equals to होता है आई इंटू आर, तो आई हो जाएगा और आर कितना है तेरे पास भाई साहब, जी प्लस आर, ठीक है। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया भाई? ये कौन सा करंट है, आई जी, मतलब गैल्वेनोमीटर करंट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये V upon I G minus G कर देना तो आ जाएगा अपने पास में आर, कोई दिक्कत नहीं है सर। तो V upon I G minus G कर देंगे तो अपने पास में आ जाएगा आर। ये रहा तुम्हारे पास एकदम शानदार सा पूरा फंडा सेट करके दे दिया तुम्हें। तो इस तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हैं, इस तरह से आप कन्वर्जन कर सकते हैं किसी भी गैल्वेनोमीटर का इनटू अ वोल्ट मीटर, ठीक है, पक्का? यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। फुल स्केल डिफ्लेक्शन का मतलब होता है आई जी, और जो रेंज वगैरह होता है ना वोल्ट मीटर का, वो वी से अपन कर देंगे उसको रिप्रेजेंट, ठीक है। और कैसे कन्वर्ट करोगे भाई, placing a very high resistance in series with the galvanometer, ठीक है।
चले तो अब इसी के साथ खत्म होता हुआ अपना ये complete chapter रिवीजन। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको लगा है कि हाँ भाई इस वीडियो को देख करके अब सारे फंडे क्लियर हो गए हैं, सुप्रीम तरह से क्लियर हो गए हैं, तो बनता ही है कि आप ज़रा इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो पे और प्यार बरसाएं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस वीडियो को फैला दो अपने सारे मित्रमंडल में, सबको बता दो कि Magnet Brains के चैनल पर Physics के प्लेलिस्ट के अंदर क्या क्या शानदार चीज़ें ऐड हो चुकी हैं और क्या ज़बरदस्त चीज़ें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं, ठीक है। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां हैं या जो कुछ भी हैं, तो वो आप बाकायदा मुझ तक पहुंचा सकते हैं बड़े ही प्यार भरे शब्दों में यूजिंग द कमेंट सेक्शन, ठीक है। इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरी क्लास को। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.